राध्य मेरी स्वामिनी मैं राध्य को दाः जनम जनम मुहदीजियो स्रीवरिन्दावनवाद राध्य तो बड़ भागनी कौन दपश्य की तीना लोक के नात है सुतिरो आदि जय राध्य मादव कुन्य पिहारी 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 गुपी जनवर अवगिरिवर दारि जयरारमानव कुण्य पिहारि यह सोदाननी दना प्रजजना रांजना व्या यह सोदाननी दना प्रजजना रांजना यह सोदानन प्रजजना रांजना या सोदा मंगना रदे जनरंजना या सोदा मंगना रदे जनरंजना या मुना तिरवन चारिया जय रादा मादन भुन्य पिहारे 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 जय रादन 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 भुन्य पिहारे या सोदानम नना वजजना राण्यना या सोदानम नना वजजना राण्यना या सोदानम नना वजजना राण्यना या मुनतिरवन चारे या सकता मुनतिरवन चारव जयरा ना मालव दिन्न पिलहारे जाली जान जाली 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 क्यानुना तिरवल जारे यानुना तिरवल जारे अभज गो इनको इनको पाला भज गो इनको इनको पाला अभज मूर्ई मनोह रनला लाला बज्य मूरनी मनु ओहर नलाला बज्य को विन्न को विन्न को बाला बज्य को विन्न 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 क गुपाल, जय जय नंड क्या चोदा दो लाल गुरी वर धानी गुपाल जय जय नंड क्यों गुपाल तेरी वर धानी गुपाल गुपाल, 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 गुपाल खुच जय जय नंड यशोदा दो लाल गुपाल, गुपाल गुपाल, गुपाल गुपाल रिटर्ड नाम महादन है अपनो नहीं दूशरी संपतियार कमाने छोड़ अटारी अटा जग के हमको कुटिया ब्रज माही बनाने कुटिया ब्रज माही बनाने हमको कुटिया ब्रज माही बनाने ठूक मिले रसिको किशरा अर पवन को यमुना खल पानी हमें आरन की परवान ही अपनी खकुराने शेरादी कराने एय रादे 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 करिंदावन में रिंदावन में, कालिदेश पर, अध्यातक पर, दान गली पर, मान गली पर, गोकुन गली में, सीव कुझ में, प्रेम गली में, शिंगारबाद में, शीर घाड पर, रादे, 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 परशाने वाली रादे, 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 परशाने वाली रादे, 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 राधा रवन जी राधा प्रोज जी सक्षी कुपाल जी राधा मारव जी शिराता बनलब जी युगलुकि सोर जी राधा रवन जी अच्छ सकी जी त्यार बन में गोचल बन में राधे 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 बर्शाने वाली राधे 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 बर्शाने वाली रहो मा अरे क्रिष्णा अरे क्रिष्णा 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 हुश्यु रामा, रामा रामा, हुश्यु रामा। अरे खुष्छा हरे खुष्णा वर्चु यहारि हरे रमा आ संतों को एख घा भुष्ण हारे हुष्णाप आप अधिद्युक्रिस्ट आपे डिवारीर्ष्ण बुल्लो हरे कुष्णा अरे कुष्णा पिश्णा कुष्णा अरे आरे अरे रामा अरे रामा अरे आरे आरे हरे कुष्णा हरे कुष्णा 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 हरे हरे Hare Rama! Hare Rama! पश्ना बलराम जया खुष्ना बलराम गवर निताय जया गवर निताय जय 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 बढ़पा, तबबपा, जय जय बढ़पा जाया जाए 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 जा शन्वेर गौर्भक्त व्रिंद की जर्ड शुशिराधामाधो की जर्ड शुशिमहाप्रभु की जर्ड स्रीलप्रभुपाद की जर्ड निदाईगो प्रेमानन्दे हरी हरी ओ अराध्यों बगवान वजेशतनाया तद्धाम व्रेंदावनां राम्या काचिदु पाशना व्रजवधू व्रगेनया कपिता व्रगेनया कपिता श्रीमद भागवतं प्रमानममालं प्रेमापुमर्थो महां श्री चैतन्य महाप्रव मतमिदं तत्रादरे नापराः श्री चैतन्य महाप्रव मतमिदं तत्रादरे नापराः वन्सी विवो शितकरात नवनीरदाभात पितांबरात अरुनभिम बफलादरोष्ठा पुरनेंद सुन्दरमुखात अरवेंद नेत्राद कृष्णा परम किमपी तात्व नजानि करार विंदे नपदार विंदं मुखार विंदे विनिवेशयंतं वतश्यपत्रा श्यपुटेशयानं बालं कुंदं मनसास्मरामी श्रीक्रेष्ण गोवेल अरे मुरारी एनात नारायन वाशुदेवा जिवे पिवश्वा मृत्मे तादिवा गोवे नदामो धरमा दवेती नमा पंकज नावाय नमा पंकज मालिने नमस्टे पंकजांगरे नमा पंकज नेत्राय नमस्टे पंकजांगरे कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनायच नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमा जैशी कृष्णा चेतन्य प्रवुनित्यानन्द स्रियदवेत गदादर स्रिवास्ता दिगोर्भक्त व्रिंदा अरे कृष्णा अरे कृष्णा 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 हरे हरे रामा अरे रामा आ मेरे पीशें पीशें बूलेए Om Namoh Bhagavate Vāsudhi Vāya Om Namoh Bhagavate Vāsudhi Vāya Om Namoh Bhagavate Vāsudhi Vāya Shri Shri Rādha Madhau ki Garantarāja Shrimad Bhagavad Mahapurāna ki Shri Lāprabhupad ki Nidhāi Gopramanande Hari Hari Bho Antarājshriya Krishna Bhavana Amnit Singhya ki ose prathis thāpe Bitha di zene thak zayene Antarājshriya Krishna Bhavana Amrita Sengh ki ose prathis thāpe Bhaagavad katha ki Sātmye divas me Aap sabhi vakti ka Haradhi ka bhi nindan karte Paramshu bhaagya shi vibhushit Vaisnva Nāmiyat Haasambhubhava Bhole Nātke चर्णों में बैठकर हम सब यह दिब्बिक धाका श्रवन कर रहे हैं Bhole Nātke अब आपस में बात नहीं करेंगे Hare Krishna Bhole Nātke Bhole Nātke बड़ी कृपा है कि आज सुनके पावन नगरी में बैठकर हम सब Bhole Nātke कथा का श्रवन कर रहे हैं इस दुनिया में सब लोग दुखी है और दुख से भागने का प्रयास कर लेगे लेकिन फिर भी दुख जो है उनका पीछा लेजा कोई तन दुखी कोई मन दुखी कोई तन से दुखी है कोई मन से दुखी है सरेर में अने के रोग है क्लेश है बुखार हो गया है तब्यत ख़रा के ऐसी में बैठे हैं फिर भी अंदर ही अंदर जल रहे हैं देवी कुंति करते के क्रिश्न इस जगत में प्राय सब लोग दुखी है और सब लोग दुख का कारण क्या है जगत में लोगों के दुखी होने का कारण क्या है अविद्या अविद्या मतलब विद्या नहीं है हमें ग्यान नहीं है इसलिए हम क्या है दुखी है और सास्त्र वेद्या ग्यान नहीं होने के कारण इस जगद में हम लोग बहुतिक भोग भुगतने की इच्छा रखते है सास्त्र के ग्यान के भाव में हमारे अंदर यह विवेक नहीं है यह ग्यान नहीं है कि क्या किया जाये और इसी कारण आदमी जो है अज दुखी है इनसान अपने दुख का कारण खुद बना हुआ है ऐसा नहीं कि कुछ बाजु वाला हमें दुख दे रहा है ये दुख हमें खुद बखुद है क्यों? क्योंकि मुँआरे अंदर विवेक नहीं है इस संसार में सत्य क्या है या सत्य क्या है इसका नौलेज नहीं है ये जगत पुर्ण है वक्तों इसमें सत्य भी है और असत्य भी है परन्तु जगत में रहने वाले व्यक्ति ग्यान के अभाव में सत्य असत्य का भेद नहीं कर पाते है और फलसरों इस संसार की बहुती कवश्टों में सुख ढूंडने का प्रयास करते है सुचता है कि मुझे मिलेगा तुमें सुखी हो जाओंगा ये ले लूँगा तुमें सुखी हो जाओंगा लेकिन उसुखी नहीं हो सकता है बहुत प्रयास करता है लेकिन सुक히 नहीं हो पता। प्रलाद महाराजकर कह रहे थे कि इस जगत में सुक ढूंगना कैसे है पुना पुना चरवित चरवनाम जैसे किसी चबाए हुए पदार्त से कोई चबाके रस निकालना चाहे वैसे ही है इस जगत में सुब धूना अविद्या काम कर्म भी या विद्या के कारण मन में काम उत्पन होता है इच्छाएं उत्पन होती है और इन इंच्छाओं वो पूर्ण करने के लिए हमें कर्द करना होता है और हम ये भूल जाते हैं कि कौन से सत्कर्म है और कौन से दुस कर्म है हमारे मन में जो भौती की इच्छाओं होती है अब उन भौती की इच्छाओं को पूरा करने के लिए किसी भी अस्तर तक जाते है उसके लिए कर्म करते हैं निश्चित उसमें कुछ न कुछ पाप लगता है बहुती किछा को पुर्ण करने के लिए हम जब कोई कर्म करते हैं तो उसमें कर्म बंधन लगता है कर्म का सिधान्त बहुत तगड़ा है बहुत इस संसार में राकर हम जैसे जैसे कर्म करते हैं हमें वैसे कर्मों का फ्वल भुवतना होता है सभी परकार के कारे की एक विभिन परतिक्रिया होती है Every action has same an equivalent reaction Newton का law Newton का law पहले ही भगवत गीता में हरेक्रिया की समान और विप्रित परतिक्रिया होती है हम जो करेंगे वो हमारे साथ होगा तो इस परकार देवी कुंति करते की अविध्या के कारण सब लोग दुखे परन्तोष पापी मनुष्य को अदी मुक्त होना है अविध्या शे तो उसके पास एक ही उपाय है हम लोग करबंधन में बंधे हैं हमारे पास केवल एक ही उपाय है और वो है एक मात्र भगवान स्री कृष्ण की कथा अधी कोई व्यक्ति भागवत कता, कृष्ण कता, भागवान की कता सुन लेता है तो व्यक्ति सभी प्रकार के दुखों से अविद्या से काम और कर्म ब्रदर से मुख्त होता है गोपियों ने भी कह दिया क्या तवकथाम्रितं ताप्त जीवनं कविब्रिणंतितिये कर्मसापहं शवानमंगलं स्रीमदाततं भूविग्रिणंतिते भूरिदाजना क्या क्या दिया तवकथाम्रितं तप्त जीवनं एक क्रिष्ट इस संसार में जल रहे लोगों को जो लोग जल रहे जो दावा नली में बता रहा था दावा अगनी लगी भी हमारे जीवन में उसको कैसे सांथ कर सकते हैं मैंने पहले दिन ये परसन उठाया था कि ये जो चारों और हमारे इदर दावा नली अगनी लगा हुआ है जैसे जंगल में आग लगता है चारों और जंगल में आग लगता है और बीच में रहने वाले जानवर तिलमिला उठते हैं जीवजंतु चटपटा उठते हैं तो कहते हैं अधी उस समय आकास में बादल जंग जाए और बारिस हो जाए तो उस अगनी कुल सांथ किया जा सका ठीक उसी परकार हमारे जीवन में आग लगी हुई है चारों और लेकिन अधी ठीक उसी समय हम भगवान जिनी कृष्णी की कथास्त्रवन कर लें तो हमारे जिंदगी के चारों और की यांग सांत्रों साइक तव कथाम रीतम तप्त जीवनम दो आपकी कथास हो है तप्त जीवन्चुं तप्रेना हुनसे आराम दिलाने वागाए तो इस प्रकार वक्त जो हमारे जीवन में आग लगी हुई है दियम उस आग को कम करना चाहतें सांत करना चाहतें तो हमें क्या करना चाहिए क्रिश्म की कथास होई करना चाहिए साध्मों का संग करना चाहिए और साध्मों का संग करने से क्या होता है नारजी बताते हैं में कहते हैं अपने विश्म में बताते होगे क्याते हैं नारजी के बश्म में बताते होगे हैं कि नारजी का आउतार नारद परफच रात्रक शनिता का स्तंगलगन करने के लिए हुआоме इतना ही नहीं नारजी भत्ति योग के प्रधान अचाहिए नाराजी के विश्चे में पुरानों में वर्नन है अगर पुरान में वेद्वियाजी लिखते है कि सबसे पहले नाराजी का जन्म ब्रमाजी के गोध से हुआ कहां से हुआ ब्रमाजी के गोध से और जैसे ही ब्रमाजी के गोध से जन्म हुआ ब्रमाजी ने अपने इस पुत्र को कहा है कि तुम स्रिष्टी करो, विवा करो विवा करके प्रजावत बन करो नारजी बोले अमरित छाड़ी विश मांगी यही बड़ा मुर्क है मैं इतना बड़ा मुर्क लग रहा हूँ आपको कि मैं कृष्ण भक्ति छोड़कर मैं यही विश मांगूंगा आपसे कृष्ण भक्ति अमरित के समाने पिता जी मैं उस अमरित को छोड़कर मैं विश्णी मांगूंगा मैं कोई विवा नी करूँगा ब्रमचारी रहूँगा नारे जी ब्रमा जी की बात नहीं माने, ब्रमा जी क्रोधित होगा नारे जी को स्राप दिया, तुम्हारे मिर्ति हो जाए, तब नारे जी का दुसरा जन्म हुआ, एक गंधरव के रूप में, आवाज नहीं करें, जिने जाना है, वो कृप्या प्रणाम करके चुपचाप नि वही से प्रणाम करें और निकल जाए, भीड बहुत है, तो किते नारे जी को ब्रमा जी ने श्राप दिया, तुम्हारे मिर्ति हो जाए, नारे जी के श्राप, तब नारे जमुनी का दुसरा जन्मिक गंधरव के रूप में हुआ, उप बरहन नामक गंधरव के, उप बरहन जी ब्रमाजी के धाम पुसकर छेतर में विचरन कर रहे थे अपसरा को देखकर मोहित हो गए और समय ब्रमाजी परकट हो बोले पवित्र धाम में भी पवित्र तिर्थ स्थान में भी तुमारी नजर बिगड़ती है जाओ तुम सुद्र हो जाओ तो तीसरा जन्म नाराजी का एक सुद्र कूल में हुआ जिसकी पिता का नाम द्रुमिल गोप माता का नाम कलावती और नाराजी का नाम हुआ रामदास क्या नाम हुआ इनका नाराजी का रामदास जन्म लेते ही पिताजी की मृत्य हो गई और मां किसी ब्रामन के घर पर बरतन मांजती थी कहते हैं एक दिन चतुर मांस का समय आया और सादू संथ माहत्मा उस ब्रामन की घर पर आए उन सादू संथों का सेवा करने का आउसर उनकी माता को मिला कलावती पूरे रात दिन संतों की सेवा करती और उस समय ये रामदास बच्चे की रूप में वहाँ बैठकर भागवत कथा करशवन किया करता साद्मों की मंडली में बैठता और भागवत कथा करशवन किया भागवद में वर्नन है नारज जी ने अपने मुख से कहा है कि उस साध्वों की मंदली में बैटकर मैं कृष्ण कता सुनता था बोले उस समय मैं शुद्र था लेकिन सुद्र परिवार में जन्म लेकर भी साध्वों का संग प्राप्त हुआ और साध्वों की मुख से कृष्ण काता सुनकर और साध्वों का जूठन प्रशाद खाकर मैं भगवान सृरी कृष्ण का भगत हो गया उचिष्ट लेपानन मोदीत द्विजू क्या बोलते हैं उचिष्ट जो उनका जूठन बचता था वो में खाके कृष्ण भक्त इसलिए भक्तो हमें चाहिए कि हम भगवान के सामने जो भी भोजन बनाएं पहले भगवान को चढ़ाएं भगवान को निवेदन करे और उससे जो उचिष्ट बचे वो ग्रहन करे अधि हम ऐसा नहीं करते हैं तो भगवान स्री कृष्ण गीता में कहते हैं जो बिना मुझे निवेदन किवे भोजन करता है वो भोजन नहीं करता है कड़े सब्दों में भगवान कहते है वो पाप खाता है बोजन नहीं वो पाप खाता है लेकिन जैसे ही हम भगवान को भोग निवेदन कर देते हैं वो भोजन जो है प्रसाद बन जाता है और हम प्रशाद पाते हैं हमारा जीवन उस प्रशाद को खा के धन्य हो जो कोई विशेश नियम नहीं जो आप बनाते हैं दाल चावल रोटी सब्जी त्याद इस तब भगवान को खिला देजिए करना क्या है बस यह जो अखाद दिवस्तु है उसको कीचन से निकाल देना है इसको कीचन से निकाल देना है बाद बाकी वैसे ही भगवान को भोग लगा देना है तुल्सी पत्र रख देना है और भगवान के सामने पांच मिनट निवेदन करके फिर उस परशाद को ले लिजे कर्मबंदन से मुक्ती मिल गई नहीं तो हम क्या खा रहे हैं पाप खा रहे साधारन सा भगवान कहते हैं कि यदी तुम मुझे विनानि वेदन कीये हूँ खाते हो तो तुम अन्न नहीं खा रहे हो तुम पाप खा रहे हो इसलिए भगवान का प्रशाद ही खाये और दुसरा कुछ ना खाये जो भी जीवन में मिले सिर्फ और शिर्प्रशाद और बुस्वें कोई भी चीज खाना है उसको भोग लगा दीजे भगवान के सामें रख दीजे दो मिनट के लिए फिर खा दीजे तुलसी पत्र देगे लेकिन ध्यान रहे अखाद दिवश्ट भगवान ने खाद घीता में भगवान ने का मैं क्या खाता हूं पत्रम पुष्पं तो उनकी मुख से कथा सुनकर और उनका जूठा प्रसाद खाकर और ऐसा करने से मेरे सारे पाप तुरंती नश्ट हो गए और मैं भगवान सरी कृष्ण का भक्त हो गया क्या बोल रहे हैं कि जब मैं उनके जूठन को खाया हूँ कौन से कुल में पैदा हुए सुद्र कूल मे सुद्र कूल में पैदा हुए लेकिन खाया क्या इनो न भगवान का प्रसाद और क्या कहते हैं जब उनके मुख से कथा सुनकर और उनका जूठा प्रसाद खाकर और ऐसा करने से क्या हुआ मेरा पाप नश्ट हो गया और मैं भगवान सरी कृष्ण का भक्त बन गया यह प् लोगा कि मां को सर्प उनके जूठन समा केज़े एक दिन उनके मां को किसी सर्पने डस लिया और उनकी मृत्य हो गया और मैं जंगल में चला गया नारत मुनी बताते हैं जंगल जाकर स्री नारत जी उनक्रिष्ण की ज्ञांकी दरसन हुए इनको क्या दरसन हुई उस प्रशाद और साध्यों का संग करने से कृष्ण की जांकी दरसन हुई नारजी के रिदे में प्रसंता हुई लेकिन जैसे ही कृष्ण का दरसन हुआ जांकी भी तुरंत जांकी चली गई कृष्ण व्रिक्ष के नीचे से चले गए और ये छोटा सा अबालक भगवान को ढूनने लगा कि अभी अभी जिने जिनको मैंने देखा वो कौन थे, वो कहां चले गए उस समय आकाश आकाश वानी हुई कि मैं साक्षातिश्वर भगवान शेक क्रिश्न हूँ और मैंने जहांकी तुम्हें दी थी लेकिन अब तुम मेरी जहांकी नहीं देख सकते अजी तुम्हें मुझे देखना है तो मेरी भक्ती करनी होगी तब नारद जी रामदास के रूप में थे वे भक्ती करने में लग गए भक्ती करने के बाद सहस्त्र यूग प्रियंद सहस्त्र यूग के बाद प्रामन का, समा किजिए, ब्रहमायंड का प्रले हुआ और उनका चोथा जन्म फिर ब्रहमाजी के पुतर के रूप में नारद मुनी के रूप में हुआ केटे हैं कि जब मैं ब्रहमाजी का पुतर बना तो पुरुजनम की कृष्ण की भक्ति करने के कारण, कृष्ण कथा सुनने के कारण, मुझे एक दिपे सरीर मिला, बोले कैसा सरीर, तो बोले जिनमे सरीर, अब भ्याहात कती से कृष्ण भक्ति करने से, कृष्ण कथा सुनने से, मुझे ऐसा सरीर प्राप्त हुआ है, कि मैं अब जब चाहूं जहां चाहूं वहां जा सकता। उपस्तित हो सकता। अर भगवान कृष्ण की कृपासे मुझे देवदत नामक विना प्रापत है और क्या बताऊं जैसे ही मैं इस विना के तार को छेड़ता हूं जैसे ही मेरे मुक्षे तिर्थपाद भगवान स्रीकृष्ण का नाम निकलता है उसी समय भगवान विश्णु मेरे स्नाम ने आकर प्रकट हो जाते और ये सारा सामर्थ मुझे उन साधूओं की संग करने से और जूठन भोजन करने से प्रापत हूं ये है नारद मुनी नारद मुनी भगवान के मनुवतार है नारद मुनी के परती लोगों की बड़ी गलत धार में आए बदी बोले नारद मुने जगड़ा लगाने वाला के ये नारद जेसा है लेकिन ऐसा कहना बहुत बड़ा अब्राहद है बड़ो बोले नारस्जी कौन बोले नारस्जी भगवान के मनु अवतार भगवान के मन में क्या चल रहा रहा है ये बात नार्सजी जान लेते हैं परम संत्य की परम रे रख्थ चुड़ा बर लिए ध्यान रहते हैं ना का अर्थ होता है नारत का अर्थ करते हैं बोलते हैं ना का अर्थ होता है जिसकी बात को भगवान भी रद ना कर सके जिसकी बात को भगवान भी रद ना कर सके एक बार नारत ने कह दिया तो फिर भगवान को करना ही होता है ऐसे नलकुभिर और मनिग्रिव का उधार नारज जी ने कह दिया था कि जब द्वापर युग में भगवान आएंगे तब तुम्हारा उधार करेंगे भगवान आके उस नलकुभिर का उधार के तो इस प्रकार जिसकी बात को कोई ना काट सकी यहां तक की जितने देवता है वो भी नारज की बात को नहीं काटते और जितने असुर गण है वो भी नारज जी की बात को नहीं काटते यह है एक भक्त की महिमा भक्तो नारज जी गैसे पात रहे जिसका स्वागत देवता गण भी करते हैं और असुर भी करते हैं क्योंकि भक्त जो होता है वो सब का प्रिय होता है फिर वो अशुर सभाव वाले हो या देव सभाव की और फिर नारत का इकर्थ होता है नारायन की बातों को नार मने नारायन भगवान विष्णु की कथा को दा मने दे देना जो नारायन की कथा को जगत को देता है देता रहता है सुनाते रहता है उसे नारत के नारत तो इस प्रकार नारजी की नारजी का इतियाद वड़तो नारजी की किर्पा बहुत लोगों पे धुरू महराज, प्रलाद महराज, वेद व्यास और ये नारजी की ही किर्पा है कि आजम उनकी परंपरा में बैठ कर उनके द्वारा दिये गए ग्यान का ब्यास जी के द्वारा, ब्यास जी को उनों ने ग्यान दिया स्रीमत भागवद को जब स्रीमत भागवद श्मा की जब ब्यास देव ने सतरह पुरान, एक सो आर्ट उपनीस लिख दिये तो ब्यास देव का मन विचलित हो गया नारज दिया आए तुमने बहुत गलत किया है तुमने क्या गलत किया मरस तुमने जिसकी विवा उसका गीत कर दिया तुमने जिसकी पुरान लिखी उसी को भगवान कह दिया गनेज जी भगवान, गनेज पुरान में इंदर पुरान में इंदर जी भगवान देवी पुरान में दुरगा देवी भगवान तुमने बहुत गलत किया है और कलियू का जो दोस है जब ये लोग पढ़ेंगे इस पुरान को तो आपस में लड़ेंगे ये वेद व्याजी उस लड़ने का जो फल है वो आपके माथे चड़ा है इसलिए आज आप इतने दुखी है इतने विच्णी ते बोले तो क्या करना चीए माराज कलके कलके आपने सब कुछ तो लिख दिया लेकिन एक चीज नहीं लिख बोले क्या बोले संसार में तीनों लोगों को तीनों भुवन को पवित्र करने वाली भगवान श्री कृष्णी की कथा आपने अभी तक नहीं लिखा है नारत मुनी अब अपने जीवन का अंतिन डिसीजन दे दो क्या श्रीमत भागवत पुरान लिख दो और उसमें लिख दो कि यदि ये पुरान मैंने दे दिया है तो और फिर पुरान की क्या आवश्रत ऐसा नारजी का प्रीचय भक्तु और उसके बाद फिर नारजी ने बहुत सुंदल भागवत कथा का रचना कर दी और नारजमने की क्रिपाज़ वक्तु सब की उपर है बहुत फरम डयालू है नारजी इस प्रकार नारजी की कत्व सुदेव जी को स्वामी महराज सागे चाक्छुस मरवंतर की कथा सुनाते हुए कहते हैं कि आज से अनेको अनेको वर्स पुर्ग स्वर्ग में अनेक पसुपक्षियों का राजा एक हांथी रहा करता था उस हांथी का नाम गजंदर था सुद्धेगु स्वामी भागवत के श्टमसकंद में गजंद्र जी कता सुनाते हैं इस हाथी का सासन बहुत ही सुन्दर था यह जहां रहता था वहां की जो छोटे-छोटे जीव जन्तु है सीना तान के चलते थे जब तक गजेंद्र है तब तक इस सीम अमारा कुछ भी नहीं भीगाद सकता है बहुत ही सांदार यह रहता था एक दिन के बाद यह हाथी जंगल में सेर करने के लिए अपने पत्नी अपने बच्चे को साथ में लेकर विच्रन करते करते तिर्कुट परवत के तिलहटी में पहुंच जब तिर्कुट परवत है जिनका तीन स्विखा रहे है एक चांदी का एक सोने का और एक लुहे ग्रिश्म रितू की महिना थी तप्त सूरी की गर्मी इस परवत पर पढ़ रहे थी और इस त्रिकुट परवत की गर्मी से वहां के लुमी गर्म हो रहे थी यहां थी उस गर्मी की रितू में विच्रन करने के लिए अनेक पत्नी और बच्चों के साथ में करते है उस हांथ का प्राक्रम बतलाते वे सुंब्यव जी गोश्वाय माराज कहते हैं व्रीका वराह मही शरिच्छ शलय गोपुच्छ शलावरिक मरकटच अन्यत्र छुद्र हरिणाश शादाया चरंती अभितायत अनुक जैसे ये गजेंद्र हां थी रास्ते से निकलता था खुनखार प्रस शाद जिस रास्ते से याँथि निकलता था उस रास्ते को बिल्कुल हाइवे बनाते वे चलता था रौंधते वे चलदात परमुसोतंत्र नासिर परकुल। तो एक दिली हाथी तिर्कुट परवर्ट थे गया। बहुत गर्मी होने के कारण हाथी को प्यास लगया। और सरपर्थम यह हाथी उस सरौर में उत्रा। इसनान करके अपनी प्यास बुजाने लगा। अपनी प्यास बुजा करके अपनी पत्नियों को अपने बच्चों को जल पिलाया हाथी ने अपनी पत्नियों अपने बच्चों का उस सरोर में उतरने ने दिया बहुत तुम लोग इदर रहो मैं आके आने लेकर आता हूँ हांती ने भुजल पिया सभी को जल पिलाया आप वह हांती वहाँ पर खड़े-खड़े किरड़ा करना लगा खेलने लगा भ्होतिक भॉग भुदरने लगा जब तक पानी पिलाने का सवाल था ठीक था वहाँ पर खेलना भुटिक भुभतना ये कलत था और यही हो वहां थी करना वहां थी सरोर में खड़ा है वहां पर अपनी सूर से पानी ले लेकर अपने बच्चों के उपर अपने पत्नियों के उपर फवारे मारने लगाई जिस प्रकार इस संसार में आस्त्व एक्ति रात दिन ने पत्नी और बच्चों का साथ रमन करता है कुटफुंब पोसाय वी निजायो अपने कुटफुंब की भरन पोसन करने में कब सुबह कब रात इसे पता ही नहीं चलता और करते-करते एक दिन कालिस सड़ पे कब मड大ने लखताया इसे पता ही नहीं चाहता है गर गिरस्ती में बहुत फसा हुआ थी हम कहते हैं कथा में आओ नाम जब करो तो समय नहीं है यह वहाँ पर मौज मस्ती कर रहा है पानी फवारे मार रहा है अपनी पत्नियों के उपर विच्रन कर रहा है यह मस्त है अपनी इंद्री तुपती में और उसी सरोवर में एक बहुत बड़ा ग्राह मगरमच रहा था और जैसे ही अविशाल का यहां थी सरोवर के जल को उच्छालने लगा नीची सरोवर का पानी अंदोलित होने लगा और पूरे सरोवर का जल जब हिलने लगा सरोवर के तलहटी में रहने वाला मगरमच जग गया बोले मेरे गर बे आकर मेरे सरोवर के जल को इस परकार अंदोलित करने वाला कौन है वामगरमच दीरे दीरे उपर आ रहा है दीरे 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 करके उपर आ रहा है ठीक उसी परकार जिस परकार हम मस्त होते हैं अपने कारे में इंद्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत् कसाई खाने में चार-पांच बकरे को एक साथ लाके बांग दिया जाता है और उनके आगे कुछ घास खुस रख दिया जाता है जब ग्रहक आते हैं तो यह कसाई क्या करता है एक बकरे को लेके जाता है और काट के टांग देता है काट के टांग देता है उसे यह सभी लोग देख रहें तीन-चार बकरी कि अरे यार अभी जो मेरे साथ खांस चल रहा था वो तो टंग गया है लेकिन फिर भी यह घांस खाने में मस्त होता है हमारा भी जीवन ऐसा ही बब्त हम देखते यार यह मेरे साथ मस्ती कर रहा था होटो फ्रेम में टंग गया हार माला चड़ गई इसके ऊपर फिर भी हमें ग्यान नहीं होता है हम जुगलतियां कर देख जिस प्रकार वक्तों हां थी का पाओ मगर मच के मुख में फस गया हम सब लोग काल के मुख में पस लिए और जम काल के मुख में निकट आ जाती है व है मैं तो नुटी में बेखते हैं हमें क्या नॢटी में पहला मारे बाल सफिध हो जाते हैं हैं अब तो बच्पन में ही सफीड हो जाता है क्योंकि मारे खानपन बिखड़े हैं लेकिनमे से सुश्त समास की बात कर रहा हूं ईश्त sianh भोजन, पन पर स्वश्त नित्र तो बगवान नौटिस भी बेचते हैं हमें, क्या नौटिस बेचते हैं? पहला हमारे बाल सफेद हो जाते हैं अभी तो बच्पन में ही सफेद हो जाता है क्योंकि आमारे खान-पान बिगडे है लेकिन मैं एक स्वस्त समाज की बात कर रहा हूँ जहां पर स्वस्त भोजन स्वस्त निद्रा इत्यादी का वेशथा है ऐसी इस्थान पर पहले जब बाल पकते तो कान की नीचे से दो बाल पकना जब भूबगना जुरू होता है यह भगवान का पहला नौस तो नौटिस जब भगवान भेजते बोगने तू हमारी इंद्रियां काम करना बंद करते हैं दात जड़ जाते हैं भगवान नौटिस करते हैं हमें कि अब तो तुम सुधर जाओ अब मेरा नाम जब करो और मेरे पास आओ लेकिन हम मस्थ होते हैं अपने भोग भोग गजंद्र मस्थ है अपने खुटुम परिवार में मैं ऐसा भी नहीं कहता हूं कि खुटुम परिवार में नहीं रहना चीए चाहिए करतब भी निभाने चीए लेकिन ज़रुरत से ज़्यादा आसकती ये दुख का कारण होता है गजंद्र का पाँ उस मगरमच की ने पकड़ा और धीरे धीरे मगरमच उस गजंद्र को स्तरोर की गहराई में खिस्ता गया अब गजंद्र का कूदुना बंध हो गया गजंद्र को लगा ये मगरमच होगा कोई दो-चार बार पाँ पटका उस छोड़ जाएगा लेकिन ये छूटने का नाम भी नहीं हो गजंद्र और मगरमच के बीच में गमासान युद्ध हुआ लगातार हजार वर्स तक युद्ध चला इस युद्ध को देखने बड़े-बड़े देवता आकास के महारक से आए ये बोले क्या हो रहा है लेकिन धीरे-धीरे क्या हुआ गजंद्र के सक्ति छीन देगे सुद्धिर जी को स्वावी महाराज करते हैं ऐसे एक नहीं दस हजार मगरमच को गजंद्र उड़ा कर फेक देता लेकिन क्या करें बिचारा मगरमच के घर में आकर फसा है अपने गली में तो कुटा भी सेर होता है है ना अधी प्रिटी पर होता तू अनेको मगरमच को गजंद्र उठा कर फेक देता लेकिन बिचारा गजंद्र पानी में फसा दूसरी की गली में जाकर अस्थानम प्रभाव अपना बलम प्रभाव वक्तो अस्थान का प्रभाव अधि प्रित्वी पर होता तो कजंद्र में बल होता लेकिन पानी में होरे के कारण मगर मच में बल कई बार हम कहते हैं आप मंदिर में जाओ कथाप अडाल में जाओ लोग एक अपना सिद्धान देते हैं मन चंगा तो कठोती में गंगा मंदिर जाने की क्या ज़र भगवान तो हर जगे है बोले मंदिर दाम जो स्थान है सुद्ध सत्वकुन है मंदिर जाकर हम भगवान का प्राथना करेंगे इस्तुती करेंगे भगवान का नियम लेंगे तुरंद भभत्ति का भगवान की पांस महुँचे हैं क्योंकि यह स्थ जैसे गजेंद्र में सक्ती होने पर भी वह मन ही मन हारता गया गजेंद्र में सक्ती की कमी नहीं थी लेकिन वह मन ही मन हारता गया क्योंकि वह जल में था इस्थान का प्रवाव था गजेंद्र की बाद छोड़ लेजिए हम जिस वातावरन में बैठे हैं न इस वातावरन में 4% पानी है यह जो सांस ले रहे हैं ऑक्सिजन का हम उसमें 4% हम जल अंदर ले रहे हैं अपने कितना परसेंट 4% तो अधी कोई बोले है यह पानी प्यास लगी है तो हम बोले कि यार वातावरन में थो 4% जल है करके पीलो टान सकता है कोई नहीं टान सकता है उसे पानी पीने के लिए कहां जाना पड़ेगा कुमें के पास जाना पड़ेगा पूमे में जाकर जल निकाल कर पीना पड़ेगा तो जैसे वातावरन में जल हर जगह है आप सांस ले रहे हैं लेकिन अपनी प्यास को नहीं बुजा सकते इसी प्रकार भगवान हर जगह है कनकन में है लेकिन उस भगवान की इस्तुति करने के लिए पूजा अर्चना करने के लिए हम में मंदिर में जाना होगा मंदिर में जाकर ही हम भगवान का दुर से तो अस्थान का प्रभाव होना है अस्थान के अपनी महिमा है पद्म पुरान में एक कता है एक बार बोलेनाथ सीव जी भगवान विश्णू के पास मिलने के लिए गए आप सब जानते हैं बोलेनाथ के गले में सांप का पास रहता है सांप रहते हैं भगवान विश्णू और गरुड जी बगवान विश्णू गरुड जी के बाज़ों में बैटे थे और स्टीव जी गले में सांप लेकर आए बगवान विश्णू और महादेव दोनों आपस में बातें करने लगे तो उतने में स्टीव जी का सांप गरुड जी के उपर फुफकार मारने लगा गरुड जी परिसान हो गया बार-बार उस सांफ फुखार माने लगा बहुत परिसान गरुड जी बिचारे बैटे ये मार रहे ठागा गरुड जी ने का कि अरे तेरे जैसे हजारों सांफ को मैं एक सेकेंड में फाड़ दू लेकिन क्या बताओं तु सीव जी के गले में उनका वल है ये उस स्थान का प्रवावर एक बार सीव जी की गले से उतर कर बता फिर पता चले कि तुझ में कितनी सकती है स्थान की अपनी में इसलिए हमें पवित्र स्थानों में जाना ची गोकुल मतुरा द्वारिका मायापुर जगनात पुरी धामने जाना ची ऐसे करती होरो पहर हो, और हम देखते हैं वक्तों जब हमारी मिटियु निकर्ड आ जाती है, तो हमआरे कुटम हमें बहुत बचाने का प्रयास करते हैं। गजन्द्र की पत्नियोंने बहुत प्रयास किया उन्हें बचाने के उनकी पत्नियों ने एक सूड का एक चेन बना दिया लेकिन फिर भी उसे निकाल नहीं पाए बार बार बचाने का प्रयास किया नहीं बचा सके वा मगर मच गजंदर को खीच कर सरूर के बीच में लेकर गया धिरी धिरी गजंदर डूमने लगा अब डूमते डूमते गजंदर का सिर्फ मस्तक बचा है बस एक मिनट में गजंदर डूबदे वाला है मृत्यों और के बीच में सिर्फ एक मिनट का फासला है लेकिन सुगदेव जी को स्वामी माहराज करते हैं उस समय मर्ते मर्ते अंतिंगड़ी में एवं वेवष्टा बुद्या समाध्या मनारिदी जजाप पर्म जाप्यम्ता जनमानी अनुषिक्षतम जनमानी अनुषिक्षतम ये कजैंद्र पुरुजनम में बहुत बड़ा भक था और भगवान की बहुत इस्तुती किया गर्दा था तो मर्दे समय अंतिंग समय में हाथी के सरीर में होती भी पुरुजनम के अभ्यास के कारण हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 क अब बोलेंगे एक बार नाम लेने का क्या फाइदा है एक बार हाद उपर करके नाम लिया इसका क्या फाइदा है इस एक बार नाम लेने का फाइदा बताते होगे कहते हैं आवाज नहीं करना है, एक बार एक व्यक्ति की मृट्टी हो गई, वह हम लोग में गया, बोले तुमने पूरे जीवन पाप किया है, बोले ठीक है, बोले लेकिन एक पुन नहीं किया है, तुने, बोले क्या पुन नहीं किया है, बोले ऐसे ही इक बार भागवत कता हो रहे थी, इस कौन वाले भागवत कता कर रहे थे, और तुमने अरे खृष्णा, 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 यम्राज जी का चक्रा गया बोले बात तो सही है बोले एक काम करो चलो इंदर के पास चलते हैं उसे पता होगा तो देवताओं के राजा है इंदर के पास गए इंदर को बोला यम्राज जी और ये दोनों आवेक्ति गया बोलते हैं इंदर एक बार भगवान का नाव लेने का क्या फल है कि इंद्र की भी चकड़ा गई है तो यह बोलता है कि मुझे तु नहीं पता एक काम करो चलो भूले ना आपके पास चलते हैं वो तो दिन पर राम का नाम जब करते रहते बता देंगे तो यह वैक्ति बोलता है देखो अभी इतना दूर जो मैं बूल के आया ना प सिब्रेख पास्ट किया चल दिए बोले नात के पास बोले नात को पुझा बोले नात आप दिन भर यह रिडाम जबते रहते हो अब बताओ यह बार जब करने का क्या फॉल है बोले थीक है कोई बात नहीं चलो ब्रह्मा के पास चलते हैं उसके पास शार खूपड़ी है ओ बता देगा अब यह व्यक्ति बोलता है देखो अब यह नास्ते से काम नहीं चलेगा मेरा पेट तो भरा हुआ है लेकिन मैं चल नहीं पाऊंगा मुझे थोड़ा आराम करना है बोले क्या करें बोले पालकी ले दे आओ मैं उसमें बैठता हूं तुम लोग कीचों तो बार भगवान का नाम जब करने का क्या प्रमा जी की चार-चार खोपड़ी घूम गई तो इस बोलता है ब्रमाजी पीछे बहुत भारी हो रहा है थोड़ा पीछे पकड़ दो यह भी बोल रहा है आओ मुझे पीछे धसा हुआ जैसा लग रहा है मैं स्टेट बैठोंगा यह व्यक्ति पालकी में बैठे हुए हैं एक आगे इंद्र और महादेव पीछे ब्रमाजी और अम्राच पालकी में लेके जारा इसे बगवान के पास पहुंचे बगवान बोलत इंद्र बोले नात किसको पालकी पर बिठा के ला रहे कितना बड़ा आदमी है कितना बड़ा भक्त है यह जब आए तो पुछते कि प्रूब इस वेक्ति ने जीवन में एक बार आपके नाम का जब किया है इसका क्या फल होगा प्रभु हमारे हसने लगे कहते यभी तक पालकी में मेरे पास लेकर आ रहे हूँ इससे बड़ा और क्या फल हो सकता है यह एक बार नाम जब तो तो पुरुजन्र पुरुजन्र में बहुत बड़ा बगत था और भगवान की बहुत तुस्ति क्या करता था तो मरते समय अंतिम समय में हाथी के सरीर में होते हुए पूल लेकर भगवान और पन्करते हुए फो भगवान और पन करते हुए घंडर की मुग से इसक्तिन हें कुछ स्कुन्य करें है और अब मत करित हम खाल, क्पाल, आड़ बबस जिवन हारे क्पालoup ख़ जिवन भाड़," सुल aquestथ हे गो विंदरा को सरन अब तो जिवन हारे हारे हे गो विंदरा को सरन अब तो जिवन हे तु गयों सिंदू के किनारे हे नीर पीवन हे तु गयों सिंदू के किनारे सिंदू बीच भसत गर चरंदरी पचारे हे गो विंदरे को पाल अब तो जिवन हारे चार प्रहर युद भयों ले गयों मजधारे चार प्रहर युद भयों ले गयों मजधारे चार प्रहर युद भयों ले गयों मजधारे चार प्रहर नाक कान डूबन लगे कृष्ण को पुकारे नाक कान डूबन लगे कृष्ण को पुकारे हे गोविन हे गोपाल अब तो जीवन हारे हे गोविन हे गोपाल अब तो जीवन हारे त्वारिका में सद गयों सुर्वयों भारे जैसे ही का जंद्र ने मरते समय भगवान को याद किया भगवान का नाम ले लिया हे कृष्ण हे गोविन्द संसार में कई लोगों के मन में प्रस्ट होता है वक्तों कि हम याप प्रिट्री पर बैटे बैटे भगवान का नाम लेते हैं तो भगवान हमारे नाम सुनते होंगे जैसे ही द्वारिका में चला गया उर जैसे ही गजंद्र के द्वारा लिया गया उर जैसे ही कृिस्ट के कान में गया सुर्दास जी लिखते हैं सुर्दास जैसे ही का जैंबर ने भगवान का नाम लिया और नाम जन लोग उपने स्थान पर खड़ा होकर दोड़ने लगे रुकमणी वस्ति भाम आधी भगवान की सेवा कर रहे हैं बगवान रुप मरी साथिभाव आप उसे भगवान का जा रहे हैं लेकिन आज भगवान के पास उन्हे उत्तर गेने तक का समय ने गरुड जी ने का प्रभू आप दोलो मत मेरे उपर बैठ जाओ मैं आपको तुरंद भगवान पहुचा दूँगा भगवान ने का गरुड आज करीगती मुझे तीनी लग रही है भगवान आकास में पुद गए और सुनहसन को आदेश दिया और उसमगर मच्च के ओपर उसके दोड़ टुकड़े कर दी जैसे ही कजंद ने भगवान को याद किया तुरंत भगवान आये और श्री भगवान विष्टू ने आकर उसुदर्शन के द्वारा उस मगर मच्च के मस्तप को काड़ दिया तुरंत वह मगर्मच गंद्वर रुप धारन करके भगवान के द்हामे चला गया जैसे ही भगवान सुदर्शन चक्र का परहार किया हुआ मगरमच गंधवर रूप धारण करके भगवान के धामे चला गया और तत्पश्यात उस हांथी ने भगवान की फिर से इस्तुती करना परारण किया उस गजेंदर हांथी के द्वारा इस्तुती भी और आठ तस घंटे बाद जब गजेंदर की इस्तुती समावत हुई तब भगवान गजेंदर जी को अपने करूर पर बिठा कर अपने धामे लेकर चिते कर लेकिन भगतों यहां पर एक प्रश्न हो सब्सक्राइब बद्दिमान व्यक्ति के मन में एक प्रश्न होना श्वभाविक है बोले भगवान को याद करने वाला कौन गजेंदर भगवान को पुकारने वाला कौन गजेंदर बगवान को स्थूति करने वाला कौन? गजैंद्र सब दुख सहन किया किसने? गजैंद्र लेकिन जब बगवान आए तो सबसे पहले ग्रह का उधार किया फिर गजैंद्र का उधार किया ऐसा बात क्योhthal चिकर अच्छा है बात समझ में आ रही है कुछ आपको कम तोड़ा कम बात समझ़ में आ रही है कुछ कुछ गजेंद्र की सारी मेनत लेकिन सब से पहला फल किसको गरा को मानों परिक्षित प्रस्ण पुछते हैं कि गजंद्र को पहले भगवान के धाम को प्राप्त होना चीए गजंद्र के पहले गरा क्यों भगवान के धाम चला रहा तब सुदेव जी को स्वामी महराज कहते है जो भगवान के शरंगरन करता है उससे पहले जो भगवान के भगतों का शरंगरन कर लेते हैं वो पहले भगवान के धाम को प्राप्त करते हैं और भगवान को शरंगरन करने वाला भगवान के धाम को बाद में प्राप्त करते हैं तो बक्तो इस संसार में भगवान के भगतों की बक्ती स्ट्रेश्ट परेश्ट और बहुत जल्द भगवान की प्राप्ति करनी हो तो किसी सुद्र शंत का शरण करनी करनी चीए कि उसे सुद्ध महात्मा की सरन को पकड़ लेने में भगवान तुरंथ मिल जाते हैं जैसे उस गराख को मिल गया जैसे शबरी को मिल गया सुप्डेव गुस्वामी कहते हैं पुरुजन में ये गजेंडर इंदर जुम्न नाम के राजा थे विशाय भोग से विराग्य हुआ तपश्या बाहर कुटिया बना कर तपश्या करने लगे एक दिन दुरवासा रिस्टी वहाँ से गुजर रहे थी तो जैसे दुरवासा रिस्टी वहां से निकले देखा कि इंदर जियुम्न राजा ध्यान कर रे ध्यान में बैठे होने के कारण दुरवासा रिसी आने से उख खड़े नहीं हो पाए क्योंकि उनको पता नहीं था कि दुरवासा रिसी आए तो जैसे दुरवासा रिसी वहां से निकले दिखा कि यह मेरा अपमान कर दा है तुरंद पुरोद आया इतना मान संप कभी भी संप को भी मान नहीं आता है और यही अभी मान जो बड़े-बड़े संफों का पतन का पाथ जैसे ही संथ को मान आया बोले मैं दस हजार शिस्फियों के साथ यहां जा रहा हो पिर भी यह मेरत स्वागत करने के लिए खड़ा नहीं हुआ बिलकुल हांती की तरह बैटा मैं स्त्राब देता हूं तो हांती होजा दुर्वा सारे सी के स्त्राब से ये हिंडरू इंदर्ध्यूम नाम का राजा अगले जन्में गजंदर नाम का हांती और रोजों गरा था पुरूजन में हुभू नाम का गंदर वह गाँद्यूम इसृवर में स्नान कर रहे थे और ये हिंडर्ध्यू नाम का गंदर्व स्नान कर रहा था स्नान करते करते पाणी के नीचे तिरते तिरते देवल रिसी का पाँ पकड़ने, खीचने लगा, देवल रिसी को खुरोद आया, बोले मगरमची की तरह मेरे पाँ खीच रहा है, जा मैं तुम्हें सराब देता हूं, मगरमची देजा, तब गंदर वह निकला, बार बोल मैं तो गंदर हूं, चमा कीजी, आप को हसाने का प्रयास कर रहा था, तब देवल कहते हैं, तुम्हें मगरमची तो बनना होगा, लेकिन एक दिन बहुत बड़े संत, जो हाथी का शुरूप धारन की होंगे, यहां पे आएंगे, तुम उसका चरण पकड़ लेना, तुम्हारा उधार हो जाएगा, इसलिए मगर प्रिम अचने, उन्हें पकड़ लिया, कुल मिलाकर मेगर कहूं, तो भक्तो संग गरहन करने से, भक्तों का स्थानित गरहन करने से, निशित हमारा होता होता है, इस परकार कथा सुनाते हैं, शुब्देव युगुश्वामी मारास, इस परकार, अनेकों कथा, की कता शुद्यूमनिक की कता और बहुत सारी कता हैं परिचित माहराज को सुना रहे हैं बगवानिक शुक्देव जी गुर्श्वामी माहराज कता रेग्यूलर गती से बहुत सुन्दर धारा प्रवा कता कर रहे हैं परिचित माहराज जिसके जीवन मातर साथ दिन बचे हैं भागवत कता सरवन करते करते लबगत तीन दिन विद गया और तीन रात विद गया लगादार कता सरवन कर रहे हैं लबगत चोथे दिन सुक्देव जी गुर्श्वामी महाराज गंगा की प्रवाह के शमान धारावत ये कथा सुनाते जा रहे उस चलती हुई कथा को महाराज परिशित रोक रहे क्यों महाराज परिशित को घर जाना था इसलिए रोका गया नहीं महाराज परिचित रोक कर सुगदेव जी को स्वामी से जिग्यासा कर रहे हैं अब यह देखिए यह कंगा की समान जब धारा चले और उसी रोकना बड़ा संभव है रोकना अपराद भी है लेकिं कते स्तिराज वाचा कथी तो वन्सवी स्तार भवताशो मसूर्ययों राग्यम्च उबय वन्षनाम् चरीतं परमाद भुतं धारा वाही कता को रोक कर माराज प्रश्न पुछते हैं यह परमवरक्त चुड़ामनी श्रीशुकदेव जी को स्वामी माराज प्रभु आपने सोबु वन्स और सूरी वन्स में जन्म लेने वाले अनेक राजा माराजाओं के अदबुत अदबुत चरीत्रों का वर्र निक भाव यह माराज कि मैं अभी इन राजा माराजाओं की कतार नहीं सुनना चाहता हूं गोले क्यों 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 कि माराज मेरे जीवन में बहुत कम दिन बचा है उन दिनों में मैं केवल और केवल क्रिश्न कता सुनना चाहता हूं यदो शच धर्मशिलश्य नितरामवुरिशत्तम तक्तर अनुसेन अवितर्मश्य विष्णु विर्यानी शन्षना महात्मा धर्मात्मा यदु महाराज के वन्स मे जन्म लेने वाले भगवान क्रिश्न की कता सुना यदु महाराज को यहां पर परीचित धर्मसिलश्य यदु महाराज धर्मशिलश्य नितरामवुरिशत्तम हेमुनी सत्तम हेमुनियों में स्रिष्ट है सुगदेजी गुस्वामी महाराज अपने अंज से बलरामजी के साथ अब तिर्न होने वाले भगवान विष्णु की कता सुनाई है विष्णु का अरत है जो क्रिश्ण सरोव्यापक है जब सब जगा पर रहते हैं ऐसे क्रिश् और जगवान समस्ट्रच जीगों का पालन करते हैं जोिकर्ष्ण का पजनने करते हैं उनका भी और जो उनका बजन करते उनका भी ऐसे स्भुत भागवान सेстन प्राया भागवत में भी यह पूचा जाता है हम कता करने के लिए जाते तो लोग पुछते कि प्रवुजी कृष्ण का जन की सी दिन है हम उस दिन आएंगे कृष्ण कता सब को पसंद ले भखो क्योंकि ये कृष्ण कता रिदय के मून को मेल को मुक्त करने वाली है को कि कृष्ण कथा अत्यंत आनंदायक है और ये कृष्ण कथा इस संसार में जो सबसे बड़ा लोग है इस भावरोग से मुक्त होने के निस संजीवनी बूटी की समान औस धी की समान है स्रिबाद संग्राचारे ने कहा पुनरपी जन्मम पुनरपी मरनम पुनरपी जन्मनी जठरे सैनम हम जब इस संसार में बंधे हुए हैं चुरासी के चक्कर में फसे हुए हैं बार बार मां के गर्व में आना जन्म मृत्यू जराव्या दी बार-बार मरना बार-बार जनम लेना सबसे बड़ा रोग है इस भवरोग से दी मुक्त होना चाहते हो तो कृष्ण कथा सुनो तो बुले कि एक छोटे से रोग की दवा जो है इतनी कड़वी होती है ये भवरोग की दवा कितनी कड़वी होगी तब सुकदेव जी गोष्ण माराज बहुत सुनर कहते है नई नई एक कृष्ण कथा जो है बहुत मधूर है मनो भिरावात मन को आनन देने वाली है अतक इस संसार में ऐसे कौन सा जी होगा जो कृष्ण कथा नहीं सुनना चाहते है तरे शुपधेव जी को साहिं मारा तो कृषिण की कःता सुनाई है तब मानो तब शुपधेव जी कहें परिछित क्या सुना चाहते है कृषिण कःता ने परिछिछित जी कहते है रोहिम्या तनिया प्रोक्ता राम शंकर्शना त्वया देवक्या गर्वल संबंधा कुटा देहां त्रम विना महराज सबसे पहले तो आप मुझे बताईए कि आपने ऐसा कहा कि बलराम का जन्म देवकी के गर्व से भी हुआ और रोहनी के गर्व से भी हुआ एक पुत्र दो माँ के गर्व से कैसे रह सकती है एक माँ के गर्व में दो पुत्र रह सकते है जुड़े बच्चे रह सकते हैं लेकिन एक ही पुत्र दो-दो माँ के गर्व में ही कैसे संब्भ किर्प्या करके बता और यह अभी बात बताईए कि भगवान स्री कृष्ण मतुरा में जन्म लिए और जन्म लेती अपने माता पिता को छोड़कर व्रज में क्यों चले गए कस्वानत मुकुंद भगवान पितू गेहात व्रजम गता मानों सुभेव जी कहे डर गए होंगे कंसे इसलिए चले गए परिचीत मारास परते हैं नहीं और डरने वालों में से मुकुंद हैं मुक्ति ददाती थी मुकुंद संसार के जिवों को जो मुक्ति देते यह वो भगवाने डरने वाले ने कुछ कारण इसको विस्तार से बताई है कि और प्रभू एक बात और समझ में नहीं आती कि संसार में किसी बच्चे को मामा से बहुत प्रेम होता है लेकिन कृष्ण ने उस मामा को ही मार दिया ऐसा क्यों जिसे प्रेम करना चाहिए उस मामा को ही मार दिया ज़र बताई है बिस्तार से बताई है तब सुदेव जी गुस्वामी माराज कहते हैं परिखित तुम कृष्ण कता सुनना चाहते हो बहुत अच्छी बात है एक काम करो तुम तीन दीन तीन राज से कथा सुनते आ रहे हो आपने कुछ खाया नहीं कुछ पिया नहीं नहीं निद्राली अब आप थोड़ी देर के लिए आराम कर लो थोड़ा कुछ खा लो थोड़ा कुछ पी लो फिर हम कृष्ण कता प्रारम करेंगे माराज परिचित कहते है मुझे किसी भी परकार का भूक नहीं प्यास नहीं किसी भी परकार के ठाकावत मैं कथा सुनना चाहता हूं मुझे कथा सुनना तब सुदेव जगत्रस्वा mais परचै're यहां तीन-तीन दिन से तुम कथा सुन रहे हो तीन दिन रात गए थे तो थोड़ा सा प्यास लग गया तो एक मुनी का अपराद कर दी इससे तुम्हें श्राप लग गया इसका क्या करने तब महाराज परिशित बहुत सुन्दर बात कहते हैं वक्त भीवन्तम त्वत्मू कम्भोज चूतम हरी कथामृतम हे सुग्देव जी महाराज आप के श्री मुक से जरने की तरह जर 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 गिरता हुआ कथा अमरीत का पान जू कर रहा हूँ और अदी अदी किसी वेक्ती वो अमरीत मिल रहा है तो वे वेक्ती साधा पानी क्यों मांगेगा अमरे पिने वाला व्यक्ति पानी क्यों मांगेगा जल क्यों मांगेगा इस परकार माराज परिचित कथा सुनने का जिग्यासा करते बहुत बड़ी सुच जिग्यासा बक्तु दुनिया की सबसे बड़ी जिग्यासा इससे बड़ी जिग्यासा और कुछ हो ही नहीं सकते काते हैं परिचित परिचित महाराज का था सुनाने को करते हैं परिचित इस ध्वापर यूग की बात है द्वापरियों की प्रारंब में अनेक छत्रिय राजा माराज आसुरी विती को प्राप्त हुए वैसे छत्रिय थे लेकिन बुई संगती की कारण वे अशुर बन गए बक्तों जीवन का अधार और संसकार संग के ऊपर होता है दिखा जाता है कितनों ही अच्छा संसकार हो अगर संग खराब है तो जीवन अदोगती की ओर चला जाता है इसलिए सदेव अच्छी संगती करनी चीए वक्तों ने चेटनि महाप्रवु से पूछा वैस्नों का आच्रन कैसा होना चीए जेतन्य महाप्रों कहते हैं असत्त संग त्यागा यही वश्नवचार बुरी संगती को त्यागते हैं उश्री वश्नवचार तो कहते हैं द्वापर यूग की प्रारंबे अनेक राजा महराजा आशुरी वृति को प्राप्थ हुए और वे लगबग असूर जैसे बन गए प्राइकों मारने लगे अनेकों प्रकार की जीवूंसा मगन हो यह पस्मों को मारना काटना विनास करना यह सुर्च के कारिया तो सारे राजा महराज अत्तमों बन गए आसुरी वृति को हो गए और उन राजाओं के पाखन से इस प्रिथ्वी पर पाप होने लगा और वह इस पाप से शीथी भारी होने लगी वैसे तो शीथी पर अनेक वजन है वकतों बिल्डिंग के पर्वत के मनुश्य के परंद माता प्रिथ्वी को इसका भार नहीं लगता परन्तु जब कोई इस प्रित्वी माता के उपर पाप करता है तब देवी प्रित्वी उस पाप के भार को सहन नहीं कर पाती है देवी प्रित्वी भार ही हो जाती है और उस समय देवी प्रित्वी अपने कश्ट को दूर करने के लिए ब्रमाणाम शरणम यहो ब्रमाजी के सरण में गई कैसे गई गोब भुत्वा अश्रो मुखी खिन करदंती कुरुणम विभू उपस्थिता अंतिके तश्मे वैश्नम समोच दे उस समय देवी प्रित्वी गाय का रूप लेकर गोब भुत्वा अश्रो मुखी और उनकी यांखों से अश्रो की धारा बैरेत गाय का रूप इसलिए दिया क्योंकि इस 84 लाख योनियों में गाय ही एक ऐसा पसू है जिसे देखकर स्वभाविक प्रेमरी दैसे निकलता है गाय के सुद्ध गाय के प्रित्वी ने अपना दुबड़ा सुनाया और दुख सुनकर ब्रह्मा जी ने कहा कि ये देवी तुमबर बहुत बढ़ा दुख है बहुत कर दुख है रश्टा चुका है और मैं तुम्हारी इस दुख को दूर नहीं कर सकता मैं तुम्हारे दुख को तो मातरो मातर भगवान विश्णु ही दूर कर सकते हैं अच्छा तुम्हें ब्रभवान विश्णु के बाद देखकर चाहूंगा उस समय ब्रमाजी ने सभी देवी को बुलाया सीवी जी को इस पेसल फॉन किया कि बोले नाथ आपकी जरूरत है निर्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् यह बहुत आपके भक्त और पूचते रहते हैं आप अपके भक्त को देदूगा भी करते अच्छा पर वह पूचने वाली क्या बात है रहत मैं और पूच्छंजी दूगा वेकुंट में रहते हैं तो नारफभॉन बोलते हैं नारफ लैक कूण्धे नारद में वेकुंट में नहीं रहता फिर तो प्रभू आप योगियों के रिदय में रहते होंगे कितने योग करते बिचारे नाक उपर कान नीचे पाउं उपर मुंडी नीचे हाथ के बल चलते हैं कान के बल चलते हैं क्या नहीं करते हैं कितने अलग-अलग प्रकार के आव आजे निकालते रहते हैं आप तो उनके रिदे में जरूर रहते होंगे के योगी नाम रिदेश्वा वहां पर नारद में वहां पर नारद मेरे भक्त मेरे किर्टन करते हैं सभी देवी देवताओं ने प्रान बनाया कि हम चीर सागर के देट पर जाकर भगवान की इस्तुती करेंगे बहुत सुंदर कृतन की या बहुत सुंदर इस्तुती की आईए हम भी इस्तुती करें सीता राम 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 सीता राम राम फ्लो फ्लो आपके मन में प्रस्ट होता होगा कि यह तो कृष्ण कदा चल रही है कि कृष्ण कदा चल लिए फिर यह का एक प्रभु जी शीता राम सीता राम क्यों कराने लगें कि षास्त्रों मेंका गया यदस तो कराम कुछले क्रीजी क्या है जोनरे राम कृष्ण दुछन क्या है जोन ऊस्तर पूस्विश्ट राम उर्क्रिश्न दोनों एक है, अंतर कुछ दिन नहीं है, अंतर कितना है, अंतर क्या है दोनों में, एक निमिश्मात का एक छोटा सा अंतर, क्या अंतर है, राम कृष्ण दोनों एक है, अंतर ना ही विशेष, कोई विशेष यंतर नहीं है, अंतर वस इतना है, इनके नयन गंभीर है, राम के और इनके चपल विशेष, क्रिश्न के चपल विशेष गोवी जही तैकारी, जय यशुरारी, शिंदु प्रिया सुटकंता और इनके चपल विशेष, क्रिश्नकों आश्युरह, क्रिश्नकों आश्युर्दाए, क्रिश्नकों रिए दिखेजुर्णार्य। पालन सुरदरनी अगबूत करनी मरम जानत कोई जो सहज क्रिपाला देल दयाला करऊ अनुगर सोई सिताराब भागवान को प्रकट करने के लिए स्थूति कर रहे है प्रभो आप देवताओं के स्वामी हो आप अपने सेवकों को सुख देने वाले आप अपने स्रनागत को रख्षा करने वाले हो अधा है भगवान आप हमारे सामने प्रकट हो जाए ये गाय और ब्रामन के रक्षा करने वाले, ये यश्णों का विरास करने वाले, ये समुद्र के कन्या की शौमी ए ब्रभू आप हम पर प्रसन हो ये और हमारे सामने पर गठ हो जाए ये देवताओं और पिट्वी के भार को दूर करने वाले आपकी लीला अदवत है आपकी लीला का भेद आज तक कुई नहीं जान पाया जिसका सज सभावु क्रिपा करना है जो लोगों के उपर क्रिपा करते हैं दिनों के उपर दया करते हैं ऐसे प्रवु हम पर परसन हो ये जया जया यबिनासी सब गटवासी ब्यापक फरमानन दा हो सीता राम रादे शाम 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 रादे शाम शाम रादे शाम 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 रादे शाम शाम विड़त गोतीतं चरित पुनीतं माया रहित मुकंदा आप जिता रामरा, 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 जि के द्वार पे आया है आप हमें दर्सन देजे हमारे विक्षिक जेही लागी बीरागी यति अनुरागी बीगत मुमुनी ब्रेंदा मिशीबा सरध्याव ही गुणगन गाव ही जाया ते साची दानलेंदा रदे शाम शाम रादे शाम शाम रादे शाम शाम रादे फिर टबू आप सभी लोगों से गीर खो मोह और स्वार्त सडा के लिए मुक्त हो आप इस संसार में अपने भक्तों के प्रेमी हो रात दिन बड़े-बड़े सादू संत रात दिन आपका तिहान करते हैं जिनका गुनगान करते हैं वे सची आनंद भगवान की जय इस प्रकार समस्त देवी देउता गण ब्रह्मा जी स दिस समय दीन सागत के तट पर बैठे बैठे स्तूती करने में जा परनतों जब बैठे बैठे जबते किस तूती नहीं कि गये भगवान के कानों में आवाज नहीं गए बगवान सुई रहे जब भगवान को प्रकट करने के लिए उनों खड़े हो गए और नाचते हुए किर्टन की तो अधी हमें आज यहां भगवान को प्रकट कराना है तो हमें अपने स्थान पर दो मिनट के लिए खड़ा होना पड़ेगा और नाचना पड़ेगा नाचते हुए किर्टन करना पड़ेगा तो जो जो लोगों को नाचना है वही खड़ा हो ये जिनको नाचना है वो खड़े हो जाए और भगवान के लिए सुति किजि आज मेरे यंग नाम में आओ नन निलाल आज मेरे यंग नाम में आओ ननिलाल आज मेरे यंग नाम में आओ ननिलाल आज मेरे यंग नाम में आओ ननिलाल आज मेरे यंग नाम में आओ मेरे माकन को कहओ मिठी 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 बतिया सुनाओ नन बोलाओ आज मेरे यंग नाम मैं आओ नन दिलाल मिठी मिठी बतिया पीछे से नाचना है हरिवाँ देखिए देखिए मैं आपको एक बात बता देता हूँ किलियर कि जब तक सब लोग नाचेंगे नहीं भगवान नहीं प्रिगट होंगे सो रात का बारह बज़ा है मैं बगवान को प्रिकटिया नहीं कराने वाला इसमें सब को नाचना होगा हाँ उपर गर के आज मेरे यंग नाम में आओ नंदेलाग आज मेरे यंग नाम में आओ नंदेलाग साउन वाले कहा है आएंगे आज मेरे यंग नाम में आओ नंदेलाग देखिये कितना परम सो भाग्य है इसको आपके See देखिये कितना सुन्दर सो भाग्य है कितनी अच्छी बात है कि अभी भगवान को प्रगट कराने के लिए हमने सुति प्रारंब किया और हमारे बीच भगवान के परमगठ पंडिची आ गए अरिवो आज मेरे यंग नाम में आओ नंदेला आज मेरे यंग नाम में आओ नंदेला अरिवो नाचिये नाचिये आज मेरे यंग नाम में आओ नंदेला आज मेरे यंग नाम में आओ नंदेला आल मेरे यंग नाम में आओ मेरे माकन को खाओ अंग नाम में अरिवोल छोटी माता जी नाचना है अरिवोल अंग नाम में आओ मेरे अंग नाम में आओ नंदेलाव आज मेरे यंग नाम में आओ नंदेलाव अज मेरे यंग नाम में आओ नंदेलाव ऌनी वो, हो जो, हो औरखना, हो हो शो, हो नहर थीवर आढ्मान यूर्फ। आड़ हैसा है बल्ष आज मेरे यंग नाम में आओ नंदिलाग अंग पे एकुलिया सिसपे लगुरिया दूद की दंदुलिया सीखाओ नंदेला आज मेरे यंग नाम मैं आओ नंदेला आज मेरे यंग नाम मैं आओ नंदेला नाचना है वादा जी नाचना है हरिवा अरे कृष्णा प्रभुर जी प्रोभा मैं से नाचना है रोशन प्रभू नाचो अरिवा नंदेला नाचो नाचो आपके बिदाँ आपके-पस्टाने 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 मेरे यहांग नामने अजनों थे कुष्णना, क्षिश्डा, क्षिश्णा, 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 क्षिश्णा,क्षि रूस्टे मिमद्च खता तनाःओं में पूर्क हुझो प्राइन दे से शेंहें ल्गता शुकर Palya Sepa steak नाजी नाज्विन्यों एई आउर क्ष्णा शर्ट्ष्णा अरे हरे Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare हー लेकल्षीना हरे कुष्टा हरे कुषना हरे कुष्टा हरे कुष्टा correct case हारे भारे घर्ष्णाथ पीछे दानसे आरे रामा कौविन बोलो हरी इबोपाले बोलो कौ कोविन बोलो हरी इबोपाले बोलो गोविंदा बोलो, हरी गोपाले बोलो गोविंदा बोलो, गोपाले बोलो गोविंदा बोलो, गोविंदा बोलो राता रमना, हरी गोविंदा बोलो, राता चोटे बाबाजी नाचना है, हरी बोल हरे किष्णा, हरे किष्णा, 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 क बोलो हरे खुष्ष्ष्णा खुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् हरे किष्डेंड पिश्ena हरे हरे नामराम रम राम रमा हरे हरे संती बनाय रखें हरी वो सब अपने अपने संतान पर बैठ जाईए संती बनाय रखें है तो है तो है तो है तो है तो है तो सब बैठ जाए और इदर चाल कदमी ना करें किर्प्या बैठ जाए तो इस प्रकार जब सभी देवी देवताओं ने सुती किया ना चुते हुए बैठे बैठे में किर्प्या अपनी कही वी वचन को शर्ति करने के लिए इस प्रिद्वी पर कट्ती वी गाय की रक्षा करने के लिए रिशी मुहियों की यक्ये को पुना प्रजुलित करने के लिए गाय और ब्रामनों की रक्षा करने के लिए भगवान श्री कृष्ण प्रकट हुए उस समें भगवान को कोई देख नहीं सेगा मातर उनकी वानी प्रकट हुए ब्रमा और स्टिव जी ने सुना भगवान विश्ण ने कहा ब्रमा जी आप यहां पे छीर सागर पर जिस जिस देश के लिए आए हो मैं जानता हूँ आप चिंदा मत करो कुछ समय के बाद मैं इस प्रिट्वी पर अउतार धारन करूंगा और इन सब राजा महराजाओं का वद्ध करूंगा और प्रिट्वी पर का भार दूर करूंगा साधु संतों को आनन दूंगा प्रिट्वी को भार दूर करूंगा और धर्म की स्थाबना करूंगा दुष्णों का विनास करूंगा तब ब्रमा जी गन्फरम करने के लिए पूछा प्रभू आप बताओ आप आओगे ये तो हमें विजवास है परन्तु कहां आओगे ये बताओ क्योंकि इस प्रित्वी पर अपने आपको भगवान कहने वाले बहुत है फलाने बाबा भगवान फलाने बापू भगवान फलाने साही भगवान फलाना माई भगवान सब भगवान है भई लोग इतने गिर गए कि अपने आपको भगवान बोगते हैं कहां भगवान और कहां ये तुछ आदमी कोई मतलब कंपेर ही नहीं है दुनों का इसलिए प्रभू अब कल्पम बताईए हमें कि आप कहां आ रहे होगे तब भगवान कहते हैं कि वसुदेव ग्रिह शाक्षा भगवान पुरुषपरा जनिश्यतेतत प्रियार्थम संभवंतुर्श्वरेश्ट्रिया साइथ प्रूम अभी आए इतनी लेट से एप रे कृष्णा अरे कृष्णा खृष्णा growth र族 राम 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 में के वसुदेव ग्रिह साख्षा भगवाद पुरुषपरा लेट प्रूम अप vaisुदेव अंतावना दी और सबुद्धिवी देवता अपने अपने अंस से गोप सखा की रूप में प्रकट होगा प्रित्वी पर अपने अस्थान पर इस्थान पर गई सब रोग अपने अपने अस्थान पर चले गए सुब्देव गलस्वामी अभी एक आख था आकास्त निच्छी उतार कर मतुरा लेकर जाते हैं आइए हम दिमतुरा चलते हैं जहां पर वसुदेव जी और देवकी का डिद्दी विवा अग्वान का जहां पर प्रकट होने वाला है उस समय मतुरा में सूर सेंद के पुत्र जिनका नाम था वशुदेव का विवा राजा देवक के सबसे चोटी कण्या देवकी के साथ हो रहा था वजुदेव जी की बाराद देवकी के वहाँ पर आई पंद्रह दिन तक बाराद रुके बहुत मेमान नवाजेवी स्वागत किया किर्टन हुआ भोजन हुआ और पंद्रह दिन बाद जब बेटी की विदाई देने के समय आया तो कहते हैं मंगल गान गाए गए डोल नगाडे बजाए गए पकावत सेना ये सब बसे अनेकों राथों पर विरजमान थे और इन सभी रतों के बीच में वजुदेव जी का रत कड़ा था वजुदेव जी रत पर आडूर हो गए यहाँ पर देवकी को रत पर आडूर किया गया और उस देवकी को विदाई देते समय देवकी का बहाई कजिन ब्रदर उसके जो कजिन था राजा देवक का बहाई उग्रसेन और उनके उन पुत्र थे कंस कंस ने देखा मेरा कंस ने देखा मेरे बहन कि विदाई हो रही है कان्स के रिदय में प्रेम हुमर गया और इतना प्रेम उत्पन हुआ इतना प्रेम हुआ कि देवकी और वशुदेव के सार्थी को उतार कर कन्सखूर सार्थी बन गया कन्स्वेंग उसरत को चलाने लिए त्याब और जैसे ही कंस रत को चलाने के लिए तयार हुआ उस समय देव लोग में खलबली बचले सारे देवताय कत्रित हुए मिटिंग करने लगी कि यदि कंस एक इंच भी रत को आगे चला दिया तो भगवान श्री कृष्णि कंस को कभी नहीं मारे क्यों? क्योंकि भगवान एक बार अपनी सेवा करने वाले को मार दे परंतु जो भगवान के भक्तों की सेवा करते हैं उन्हें भगवान कभी नहीं मारते है अब भगवान वसुदेव और देव की भगवान श्री कृष्णि की प्रिया भक्त आज कंस वसुदेव की सेवा करने साथ है अधी कंस वसुदेव और देवकी की सेवा कर दे तो भगवान मजबूर हो जाएंगे क्या करें क्या करें देवताओं से नहीं रहा गया और सहसा कास्वाने कर दे अरे मुर्क कंस एक कांस देखने लगा मुर्ख कहने वाला कौन पैदा हो गया अज तक उसे कभी किसी ने उनसे उची आवाज पर बात नहीं किया था और डारेक्ट यहां रे मुर्ख तो देखने लगा अगर लेट राइट किदर बोल रहा है कंशारों और देखने लगा कौन कह रहा है मुर्ख तब पता चला आकास वानी तू जिसका रत चलाने जा रहा है उसकी आठवी संतान तेरी मृत्यू का कारण बनेगा देवदाओं ने ये किलियर नहीं कि आठवी पुत्रिया आठवी कन्या संतान अब देखी असुरों का प् जो आसुरी बुद्धी के होते हैं उनके प्रेम पर कभी बिश्वास नहीं करना चीए ये असुर एक पल में बहुत बड़ी बड़ी प्रेम की बातें करते हैं और दूसरे ही पल में मारने काटने के लिए त्यार हो चुका था पर जैसे ही सुना कि इनकी आठी संतान मेरे मि सित्युवा कारण बनेगा तुरंत घोड़े की लगाम छोड़ दी हांच से छोड़ दिया एक हांच से देवगी का पाल पकड़ा और दूसरे हांच से म्यान से तलवार कीच दिया जैसे इक कंस नदेवगी को मस्तक काटने गया तुरंत वसुदेवजी ने कंस कहा हाँ पर महराज क्या कर रहे हो आप इतनी भेंद को मारोगे वसुदेव जी ने कृष्ण को बहुत सुन्दर रूप देश दिया इस अंसार में दो परवचंगरत पर हो एक तुम ने जो सुना कुंतिस्तुति और यह जो वसुदेव जी ने कंस को दिया वसुदेव जी तो नीतिकार आटे जानते दे कीसी भी वक्ती को चार नेक्ति से समझाया जा सकता है साम दाम दंड लबेद कंस को न तु दंड़ दिया जा सकता है और है साम और भेद से वसुदेव जी ने बहुत समझाया कंस नहीं माना अंत में वसुदेव's जी माराज आपको भाई किस बात का है बोले इसकी आठवी संतान मुझे मारेगा बोले आपकी वैरी इसके आठवी संतान है देवकी ने आपका क्या बिगड़ा है आप आपका देवकी ने क्या बिगाड़ा है आप देवकी को छोड़ दीजी और मैं आपको वादा करता हूँ इसके गर्व से जितने भी संतान होगा मैं आपको सौप दूँगा और फिर तुम्हें जो करना है सो कर लिए गुरु मराज करते हैं कि वसुदेव जी ने कहा कि देवकी के कोक से जितने संतान प्रकट होंगे सब आपको दे दूँगा लेकिन जो तुम्हें मारने वाला है उसे नहीं दूँगा डबल मिनिंग में बात की वसुदेव जी ने संस्कृत में ऐसा लिए गुरु माराज कहते है कि कुले कंस को विश्वास था इसलिए कंस डबल मिनिंग वाली बात को समझा नहीं और इनको बिदा कर दिया एक साल के बाद प्रथम पुत्र की प्राप्ति वी वसुदेव जी एक दिन के बाला को लेकर कंस के पास आए और उस एक दिन के बाला को देकर कुले वसुदेव जी इसे लेकर जाओ ये मेरा क्या बिगाड़ेगा और वैसे भी उसकी आठवी संतान मेरी मिर्तियों का कारण है वसुदेव जी इसे लेकर जाओ वसुदेव जी चले गए अब आठवी संतान होगी तो मेरे पास लेकर आना लेकर चले गए तो फिर भी देवलोग में खलवली कंस ने पहले बालत पे छोड़ दिया दुसरा तिसरा कब आठावाँ आएगा पता ने देवताओं ने मिलकर नारा जी को भेजा नारा जी कंस के पास आ गए नाराया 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 बोले कंस तु बिलकुल मुर्ख है ते मराज आप मुझे रहे हो जीवन पहली बार मैंने कुछ जीवन किसी को जीवन दान दिया है इसलिए कि रहा हूं तु मुर्ख है इसलिव तुमने उसे छोड़ दिया क्यों इसलिए कि आकास वानी हुई थी कि आठी संतान मेरे मिट्ट्यू का कार नारा जी करते हैं इसलिए कहता हूं तुम मुर्ख है अरे विश्णु है विश्णु तेरा बाप है वो तेरा बाप खंबाप फार करकल प्रकट हो गया था तो अभी 8 नम्बर का वलेट करेगा एं पर पहला होगा दूसरा होगा तिसरा होगा है पूं कभी या सकता और अच्द बता इस में से 8 mai को एदर सी टिने तो यह हुआ इधर शेंगिं तो यह हुआ कि नाराजी एक पंखुडी बाता इस इसमें आठवी पंखुडी कोन है कंस गिनने लगा कंस तमज गया तुरंद कंस ने सैनिकों को भेजा उस देवकी और वसुदेव को लेवर आओ उसकी संतान को मार दूगा नारजी ने का नार आया नार आया उसी के लिए मैं आया था चल गए नारजी अपना काम करके चले गए देवकी और वसुदेवजी को कारागार में बंद किया उगर सेन को भी बंद कर दिया और देवकी के देखते देखते कंस ने उनके पर्थम पुत्रों को सीला पर पटक कर मार डाला दूसरे दिन दूसरे पुत्र का जनम हुए दूसरे पुत्र को भी सीला पर इस प्रकार करते करते छे छे पुत्रों को देवकी के सामब आने देवी के रिधय में बहुत दुख है और ये दोख बगवान संकरशन से नहीं देखा गया संकर सन्वने साक्षाद बल्देवजी साक्षाद बल्देवजी के लूप में बगवान शंकर सन्देवकी के कृदय गर्व में प्रकट हो गया यसे ही बल्देवजी आये बगवान विष्टी ने युगमाया को बुला आये और कहा गच्छ देवी डेवी, तुम जाओ उमतुरा और देवकी के रिदय गर्व में, गर्व में जो बालग पर पल रहे हैं, बल्देव जी आये हैं, उस बालग को रोहिनी के गर्व में ट्रांसफर करोदो, और तुम करो ऐसा करो, हे देवी, मैं तुम्हें आशिरवाद देता हूँ, कि कल यूग में यह देवी अधित्व में ऐसा करोगी तो मैं तुमें आशिरवाद देता हूँ कि आने वाले योग में कली योग में मेरे से भी ज्यादा तुम्हारी पूजा होगी अनेकों रूप में काली दुर्गा चंडी का इस प्रकार भगवान का देश हुआ, योग माया गई देवी के गर्व से उस बालक को निकाल कर रोहनी के गर्म में डाल दाल देव की सवरी उठी तो पता चला कि गर्म बालक नहीं, और वहां पर मतुरा में लोगों ने सोचा कि आज तक कंस जन्व लेने के बाद बालक को मारता था, अब तो गर्म मैं ही किसी तांत्रिक के बार मरवा दिया क्योंकि जो बदनाब होते हैं उसे प्यर्वरोसा नहीं किया जाता है देवकी को दुख बढ़ गया देवकी को बहुत दुख हुआ और देवकी रात दिन भगवान से प्रार्थने करने लगी प्रभु अब कब आओगे कब आओगे हमारे दुख को करने यखिया हरी दर्शन को प्यासी प्रभु अब ये आँख आब के दर्शन की प्यासी देव की पुर्ण समर्पित और जब कोई भगवान की उपर पुर्ण समर्पित हो जाता है तो भगवान का सिद्धानते भक्तों भगवान उनसकी बात को तुरंत सुने थे भगवान स्री कृष्ण अपने धर्म से उतर कर सरो पर्थम वसुदेवजी के मन में आये पस देवजी के मन से देवगी की मन में गए और देवगी की मन से भगवान श्रीव कृष्ण देवगी के रिदय गर्भ में आगे जैसे ही देवगी के रिदय गर्भ में में भगवान आए देवगी का तेज बढ़ गया एकेल प्रमांड के नायक करोडों करोडों सुर्य से भी जो प्रकासमान है ऐसे भगवान जब देवकी के रिदय गर्व में आए देवकी का तेज पढ़ गया कंस के कारागार में देवकी को देखने आया कंस की यांखे बंद हो गई चो निया गई उनकी आए ते के यह समझे गया कि निषित मेरा काल विष्णु आ चुका है अब यह कभी फिर प्रकठोबकर मुझे मार सकता है नपी सकता है ना सो अभना शो कता रहसां ना जग सकता ना बेढ़ सकता है कंस भोजन करने बैठे तो रोटी में विष्णु दिखाई दे अधि खाऊंगा तो अंदर जाके मार डालेगा पानी में विष्णु बगतो जर्माश्टिमी के दिन सब लोग निर्जला नहीं रहते पर अंतो किर्ष्ण निर्जला उपास कियो उस दिन कंस समा कीजिए कंस ज ब्रह्माजी को पता चलते ही ब्रह्माजी समस्त देवी देवताओं को लेकर कंस के करागार में आए और बहुत सुन्दर स्तुतिकर क्या समस्त देवी देवता अचन्दर वकिन्नर चारण विद्यादर यसम लोग करिंस के कानागार में आये किस द कानागार में आए ब्सलिस दिखिताओं नै अगर बढ़वाने पर हे उसलो थि बेड़तन्य शयफ्या आँ नहागन खेहितो प्रूनी गैवाई सब्सक्राइब बगवान गर्व में है और सभी देवी देटा अगर वस्तिश्थी करते हैं क्रिश्ण आपकी वानिश्थ है आप तीनों लोगों में सत्यों आपका देश्थ है आपका नेत्र सत्य है प्रतम दिन आपको मैंने बताया था कि प्रम सत्य कौन है मैंने बताया था कि समस्थ देवी देवता ब्रह्मा जी महेश विष्णु सहित स्विकार करेंगे कि सत्य कौन है सब लोग इस्तुथ करते हैं शक्ति और अभवान इसने krishna की अधिबूत करने ती ब्रवह क्याते मुंक्स प्रवु आप की वानी सकते हैं, आपका व्रत सकते हैं, आप की जोकों में होग्सादी हो आपके ते सकते हैं, आपके नेत् दिर सकते हैं, प्रवव आपका सब कुछ शित्成त है इसलिए आप परमुशत्य हो अने एक स्लोकों में इस्तुति करते वे करते हैं आस्तुति करही नागमुनी देवा आस्तुति करही नागमुनी देवा जय क्रिष्ण अनादि अनन्त विभु परमानंद रूप अनूप प्रभु अवलोकिष शोकित प्रतजणं करिवेश विशेश कलेश हरं आस्तुति करही नागमुनी देवा आस्तुति करही नागमुनी देवा जय शक्त्य मयम जय ज्यान मयम तपयो विराग शुद्धान मयम कर्माटि शुक्रूत सुनेम मयम निति नौमि शुबाह सुपेम मयम आस्तुति करही नागमुनी देवा आस्तुति करही नागमुनी देवा जैकास आकास विकास ही है परमेव परम अवकास ही है निवेश विशेश विशेश ही है नितिनौमि परमस विशेश ही है परिवासक शर्व शुशासक है अतुनियम परम परकाशक है सब शाम विराम ललाम ही है नितनाम परम अबिराम ही है आस्तुन ते करही आदे मूनि देवा जय क्रिष्ण अनादियनं तब धो परमानंद रूप अनूप प्रभु अब लोकिष शोकित प्रण कजनं करिवेश विशेश कलेश हरं आस्तुन ते करही नागे मूनि देवा आस्तुन ते करही नागे मूनि देवा जय काल हुकाल सुकाल परम सुर अंग समूह ही भाल वरम रावन्य ललित महो महोदि नित नौमी प्रमूलाही परमनि देवा आस्तुन ते करही नागे मूनि देवा आस्तुन ते करही नागे मूनि देवा भो तेत्य अकत्य अगम्य जनम परि पुर्न परातप फरम भजम परिबोद अरातत शारत है नित नौमी शुबाहू परमात है आस्तुन ते करहा आते मूनि देवा multip आस्तुन ते करही नागे मूनि देवा गोते थु अकत अगम्य जणम परिपूर्ण परातप परम बजम परिबोध अथारत शारत है निते नौमि परम परमारत है आजु पितरर नागमोनी देवा जय गोते थु पितरर नागमोनी देवा जस अधिगोलों तशुदाम पतिन शदमनरन रंजन परम गतिन रशरूप श्वाशरादारमनम निते नौमि तृताप ही भशमनम आजु पितरर नागमोनी देवा तर रूप अने कही पुर्वज था अभिराच्च त्रिलो कही हरी व्यता उनी हम दुख जाल करार पर अभिराच्च परनत्यन पानी हरे आजु पितरर नागमोनी देवा आजु पितरर नागमोनी देवा जय क्रिष्ण अनादि अनन्त विवो पर्मानंद रूप अनूप प्रभु अवलो किश शोकित प्रनत जनम् व्यत्त विवेश विशेश कलेश हनम् आसु पितरररी आप्रे मोनी देवा आसु पितररी आप्रे मोनी देवा चाहत मुनि संता कमला कंता बलवल संता बलवंता चत्री ब्रजदारन धर्म सुझारत वनसी धारन जनतारन चाहत मुनि संता कमला कंता बलवल संता बलवंता चत्री ब्रजदारन धर्म सुझारत वनसी धारन जनतारत दिवकी के कारन नात्विवारत अशुर। विरारन बगवारन भवशिंदूतारन जन्य विचारन चारूतारन बगवन्ता चारूतारन बगवन्ता आर्श्तु थिकर आंके मोनी देवा आज तुम्ते पारही जाके मोगी पेवा भगवान की सुती करने के लिए सब आये और इधर देव की नेना तरस रहे भगवान को दुश्ट करें कि आओ नंद लाल तरस रहे नेना ओ आओ नंद लाल तरस रहे नेना तरस रहे नेना तरस रहे नेना आओ नंद लाल तरस रहे नेना प्रित्रानाय शाद्वनाम विनासाय चत्रत्तां धर्म संस्थापनार खायग संभवामी उगे उगे जिस समय भगवान ने साध्व की रख्षा करने के लिए दुष्टों का विनास करने के लिए धर्म की स्थापना करने के लिए इस प्रिप्वी पर आने के लिए निश्य कि जैसे ही भवान देव की के दिदेगर्व में आए यह जैसे यांन विश्य की उसी समय संसार का काल समस्त कुणा से बिद्वोसिक हो गए आकास में गर्णक सत्रसांथ हो गए दिशाय स्वच और प्रसन्न नहों गई आकास में तारे जगमगाने लगे प्रिथ्वी के बड़े बड़े नगर गाउं उबस्तियां हिरों की खानों से मंदल में हो गई नदियों के जल निर्मल हो गई कंस जैसे अत्याचारों से नदियां जल सुख गए थे आज भगवान कृष्ण प्रिकट होने वाले है पता चलते हैं नदियों में बार आने लगी पंची गंदन धर्व करने लगे आज कंस आरी दुष्टों के अत्याचार से विरिक्षों ने फल और फूल ड़ना बन कर दिया थी परंतु भगवान कृष्ण प्रिकट होने वाले हैं यह पता चलते हैं בिरिक्षों के बाहत सुन्दर फल और फूल आ लगाए संतों के रिदह में आनंद होने लगा। असरों के मळ में छोब होने लगा। प्रामनों की अग्री प्राप्रजवरित होने लगी। स्वर्ग ने दुंदुनियां बजने लगी। गंदर और गाने लगे, किंदर नाचने लगे, सुत्र और चारें बाजे बजाने लगे, और उसी से बादल गरजने लगे, और भटो, रात के साथ मुर्ट निकल गए, आटवा मुर्ट प्रारम हुआ, बाद्रमास, क्रिश्न पक्ष, अश्टमी तिक्री, रोह नीन च्छत्र प्रश्न रोग, व्रिश्न लगन, प्रिश्न योग, बूद्वार को, भीक रात को, बारा बजे, जैसे यह नेरे रात में, पुर्ण कलासे युक्ति चंद्रमा प्रगट होता है, जैसे सिंद्री की गर्विसे, सिंद्र जन्म लेता है, वैसे जव की के लिए ऐसे बगवान स्री क्रिश्न प्रगट हो गए, तो इस प्रकार कंस के कराकार, भगवान स्री क्रिश्न प्रकट हुए, वसुदेव जी क्रिश्न को लेकर गोकुल चले गए, गोकुल में सुबह जवनेंद बाबा को पता चला, कि घर पर लाला का जन्म हुआ है, इस सारे बात पुरी कोकुल में पता चला गया, ब्रावनों को बुलाया, स्वस्ति कवाचन कराया, और आज सारे वरज में समस्त वरजवासी गन, सुंदर सुंदर आभुशन परन के आए, सब के मुख खिल गए हैं, जैसे आपके खिल गए हैं, नं गरिया नंद भयो, जै कन या लाल की इन नंद गरिया नंद भयो, जै कन या लाल की जै कन या लाल की, जै कन या लाल की जै कन या लाल की नंद गरिया नंद भयो, जै लाल की जै कन या लाल की, जै कन या लाल की, जै कन या लाल की इनन गर आनंद बैयो जैकन या लाल की आजिके आनंद बैयो जैकन या लाल की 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 आजिके आनंद बैयो जैकन या लाल की आजिके आनंद बैयो जैकन या लाल की प्रज कि जएकनिया लॉल जएकनिया लाल की जैकनिया लाल की जैकनिया लालकी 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 नंदगर आनंद भयों जैकन या लालकी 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 दिवांति दियो गोड़ा दियो और दियो पालकी जय हो नंदे लालकी जय हो नंदे लालकी नंदे गरे यानंद भयों जय कनया लालकी शाम तेरी बंसी बचे दिरे दिरे शाम तेरी बंसी बचे दिरे दिरे शाम तेरी बंसी बचे दिरे दिरे सब को नाचना है अरिवोल नाचे नाचे मैं तेरी बंसी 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 हो नंदे दिरे दिरे सब नाचिए नाचिए इस पे मतुरा उस पे गो कुल इस पे मतुरा उस पे गो कुल पीच में यमना बहें दीर दीर शाम तेरी शाम तेरी बंसी बजे दीरे दीरे इस पे मोहन तेरी मुर्वी बजे दीरे दीरे अरि बोल नेत्य करना है वगवान के इत्म दुमंगल उत्त श्री दामा इत्म दुमंगल उत्त श्री रामा बीच मैंका ना चले दीरे दीरे मौन तेरी मुरली बजे दीरे मौन तेरी मुरली जाओ तो ही पनसी बजे दीरे इत्मे ललीता उत्त मैं विशाका इत्मे मैं लली का तुम्हें विशा का पीच मैं रादा चले दीरे दीरे पीच मैं रादा चले दीरे दीरे शाम तेरी बंसी बजे दीरे हम सब आए हैं शरन तुम्हारी हम सब आए हैं हम को भी दर्शन में दीरे दीरे हम को भी दर्शन में दीरे दीरे हम को भी दर्शन में दीरे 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 शाम तेरी बंसी बजे दीरे दीरे शाम तेरी बंसी बजे दीरे दीरे शाम तेरी बंसी बजे दीरे दीरे कि आप साधी फ्याओं में अज्ते हैं बगवान के जन्य गोंपके जुन्ड बना के नाच यए जूला डारी कदम की डारी जूला डारी कदम की डारी रादा और मोहन जूले दीरे दीरे शाम तेरी बनसी बजे दीरे दीरे मोहन तेरी बनसी बजे दीरे दीरे कले को तरशावे हो लाला मुहे काही बंसी कन तरशावे मेरो गरे कब हुना आवे सावरिया मा कले कोशावे मेरे गर कब हुना आवे सावरिया मोह काहे को तरसावे मेरे गर काहे को करसावे हुलाला मोह काहे को तरसावे मेरे गर कब हुना आवे सावरिया मोह काहे को तरसावे वन वन गाय चरावत डोले वन वन गाय चरावत डोले तो तो कारी ओडे कावरिया मोह काहे को तरसावे मोह काहे को तरसावे मेरे घर कब हो ना आवे सावरिया मोह काहे को तरसावे अजया अजया आवे अजया आवे नाचना है सोई गई की कोई गई मैं तु तो मतूर बचायो गयो पांसुरिया मुहकाहे को उतर सावे है तु तो मतूर बचायो गयो पांसुरिया मुहकाहे को तर सावे हो लाला मुहकाहे को तर सावे मेरे गर कब हुना आवे सावरिया मुहकाहे को तर सावे सुन सुन मोके रहियो ना जावे सुन सुन मोके रहियो ना जावे चल गट में बज़ पाया लिया मोह काहे को दर्शावे चल गट में बज़ पाया लिया मोह काहे को दर्शावे काहे को दर्शावे हो लाला मोहे काहे को दर्शावे मेरे गर कप पहुना आवे सावरिया मुए काले को कर शाहिए रादा दून रही किसीने मेरा शाम देखा शाम देखा गन शाम देखा रादा दून रही किसीने मेरा शाम देखा रादा रादा दून रही किसीने मेरा शाम देखा रादा दून रही किसीने मेरा शाम देखा रादा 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 गई अच्छा राते हुए। रादा तेरा शाम देखा। कई अचराते हुए, यो रादा तेरा शाम देखा, कई अचराते हुए, रादा तूंड रहे, किसीन मेरा शाम देखा, रादा रादा तेरा शाम हमने जती पुरा में देखा, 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 रादा तेरा शाम हमने जती पुर उखाते हुवे, ओर अधधेरा शाम देखा राधा तेरा शाम हमने ब्रिंडावन में देखा रादा तेरा शाम हमने बिंडावन में देखा रास रचाते हुए रादा तेरा शाम देखा रास रचाते हुए रादा तेरा शाम देखा रादा तेरा शाम हमने बिंडावन में देखा रादा तेरा शाम हमने सरो जगत में देखा रादे रादे जबते हुए रादा तेरा शाम देखा रादे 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 जबते हुए रादा तेरा शाम देखा अरादा तेना शाम देखा अरादा तेना शाम देखा बिना माताजी गुडिया माताजी राचे अरादा शाम देखा गोविन्दा बोलो हरी गोपाले बोलो हो गोविन्दा गोविन्दा बोलो हरी गोपाले बोलो गोविन्दा बोलो हरी गोपाले बोलो गोविन्दा बोलो हरी गोविन्दा बोलो गोविन्दा बोलो गोपाले बोलो गोविन्दा बोलो हरी गोविन्दा बोलो हुर्ण आले रामार आड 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 ऐनने आड गार आड गर्म आड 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 आ गर्ग Рग्रेक्षण आड आड वस्त परिशना थिसना आड राड आड आड और अब आज पर प्रक्रांट और इस दो हुआ झारी आज दूद आज रामा राम तुम्या रामा को प्रश्ञचंद्रभवने की जाए सब लोगा अपने प्रिस्तान पर बैठ जाई है पांच मिनट की गत्वां की है संपूर्ण करके आज कुछ तो इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण का प्राकट बहुत ही दिव्य बहुत ही यद्वुत भगवान प्रकटे हैं बहुत सुन्दर रूप में है भागवत की एक आदस स्कंद में निमी महाराज नौयोगेंदर जी से पूछते हैं आवाज नहीं करने है अरे कृष्णा नौयोगेंदर नौयोगेंदर महाराज निमी महाराज पुछते हैं कि महाराज वो कौन सा मंत्र है और ऐसा क्या क्रिया है जिसके द्वारा कल युग में आने वाले जीवों का उधार किया जा सकता है निमी महाराज, नवयोग दर महाराज, निमी महाराज को बताते, कि आने वाले युग में, जब माता सची देवी, एवंग जगत मिश्रा, जगनाद मिश्रा, कि यहां, भगवान, श्रेक्रिश्न और राधारानी का, जो मिश्रित श्रुप, प्रकट होंगे, परम करुणा वर नालाए, कली पावन अतार, चेतन्य महाप्रवो, जब इस धराधाम पे आएंगे, तो जब उज जिस मंतर का, उचारन करेंगे, उसी मंतर के, अरे खिश्न मुझे दे तुझे, उसी मंतर शे, कली युग में आने वाले, जीवों का, उधार होगा, तो ऐसे चेतन्य महाप्रवोजव इस पृत्वी पर आए, और जो उन्होंने महामंतर दिया, ओ महामंतर है, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, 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 हरे हरे, हरे राम, हरे राम, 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 हरे रे, इस महामंतर का जाप करके, हरे रनाम, हरे रनाम, हरे रनाम, के उलम, करे वनास्ते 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 वातिकन्वित इस महा मंद्र का जाप करके हम कलियों कि समझते दोसों से मुक्त हो सकते हैं और इस महा मंद्र को जपने की कोई विशेश विदी नहीं है कोई इस्पेसल नियम नहीं है आप किसी भी अवस्था में हैं आप जिस कंडीशन में हैं आप उसी कंडीशन से इस महामंत्र को जब करना सुलू कर सकते हैं किसी भी अवस्था में मतलब कोई भी अवस्था में यहां तक यह महामंत्र इतना पवित्र है कि माताएं माशिक धर में भी इसको जब सकती है रजस्वला इस्तिती में भी इसको जब आ जा सकता कभी भी त्याज यह नहीं है यह महामंत्र इसलिए और इस महामंत्र को हमें इस माला पे जब करना चाहिए कुछ लोग कहते हैं कि प्रवसी हम हाथ में जब करते हैं मन में क्या करता है वो तो कृष्णी जानता होगा बई मन में कौन से hero heroine के खायलात है body building के खायलात है वो तो भगवान ही जानते होगे कम से कम मुख से तो भगवान का नाम लिया करो और कोई विशेश वीदी नहीं है आप जिस अवस्था में है आप इसको बैठे बैठे खड़े खड़े चलते हुए घुमते हुए इसका जब कर सकते और यह महामन्तर है अरे क에서 अरे राम हरे राम यह वही महामन्तर है जिस महामन्तर को ले के श्रिला प्रुपाद अमेरिका गए और अमेरिका में जो hippies बन गए थे, जो अपने घर को त्याग दिये थे, जिनका काम था, morning में उठना और स्नैक डोज लेके फिर सोजाना ड्रक्स लेते थे हो, खतरना खतरना ड्रक्स हिपीज बन गयते ऐसे हिपीज को भी हैपीज बना दिया इस महा मंतर ने उन पापियों को भी धार्मिक बना दिया और आज बहुत बड़े संत हैं सिर्फ हिपीज लुक किसकी प्रिकास है, इस महामंदर की क्रिपास, तो इसलिए इस महामंदर को हमें जपना चीए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो उतना जपना चीए, कहते हैं इस महामंदर को हमें एक दिन में 60 rounds, मतलब इस माले में 108 मौती है, और इस 108 मौती को हमें कम से कम एक दिन में 60 महामंत्र को एक ही मोत्धी प्रें पूरे लोग करूते ज़ी पता चलता है कि एक हूं में आपको ज्यादा से ज्यादा समय लगीगा साढ़ी साथ मिनक ताली नहीं बजाना है इसको लेना है धारन करने अपने जीवन में ठीक है ताली बजा के आपको लगता है कि मेरा सम्मान हो रहा है लेकिन अधी आप मेरे बाद को मानो तो ताली बजाने से ज्यादा सम्मान मुझे उसमें मुझे इसलिए आप महामंत्र का जाप कीजिए कोई भी अवस्था में आप कर सकते इसके लिए कोई नियम नहीं है कि मैं जाओंगा गर पे और टांग उपर कर दूँगा माथा नीचे करके जब करूँगा या फिर हाथ के बल खड़ा होके जब करूँगा या फिर ऐसे करके कान पकूड़ूँगा फिर जब करूँगा ऐसा कुछ नहीं है सिंपली जाना है, माला को उठाना है हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, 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 हरे हरे राम, हरे राम, हरे राम, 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 हरे जप करते रहे रहे जपा करेंगे, तो इसकी महिमा मैं आपको नहीं बताऊंगा आप इसकी महिमा मुझे वताना फून करें कि प्रॉजडी मैं ये जपा कर रहा हूँ और इस जपा से मुझे इतने फायदे हुग क्योंकि इसकी जो महिमा रहे है ना वाखान ये है उसको वाखान नहीं किया जा सकता मैं नहीं बोल सकता उसके उसके हमने खुद अपने जिन्दगी में उतारे, बहुत सारे लोग हैं यहां पे जो हमारे सेंटर से आ रहे हैं, वो लोग जबा करते हैं, और उनसे आप पूछिए कि कैसा फिर होता है आपको जबा करने के बाद, लोग बहुत टेंसन में थे, हमने उनको दिया, शुलपरुपाद यह मौती जो है सुमेरू है, इसमें हमें तीन मंतर बोलने होते हैं, आप तीन ना बोल सको तो एक मंतर बोलते हैं, जै श्री कृष्ण चेतन्या, प्रभु नित्यानंद, श्री अदवेट गदादर, श्री वाशा भी गवर्भक्त विंद, जब हम इस मंतर को जबते हैं, त कि जब करती हैं जिख को हमसे अपराध होता है, अपमान होता है, तो अपराध और अपमान छमित हो जाता है, इसलिए हमें इस मंतर को यहां पे बोलना चाहिए, उसके बाद, जब , यह कहते हैं न, यह जो मोती है, यह उपर वाला मोती, यह कृष्ण है, कौन है? दूप्र आपको बहुत फायदे होंगे, physical life में भी फायदे हैं, material life में भी फायदे हैं और spiritual life में भी फायदे हैं, भक्ति के जीवन में भी फायदे हैं और भौतिक जीवन में भी फायदे हैं, इसलिए आप जब कर सकते हैं, और यह अचा नहीं सोचना है आपको, कि मैं माला ले लोगा, तो मेरी दिक्षा हो जाएगी मुझे यह नहीं करना है वो नहीं करना है बिलकुल मैं दिक्षा नहीं दे सकता आपको दिक्षा देने के लिए महाराज है आपको उनकी पास जोना पड़ेगा मैं सिर्फ और सिर्फ आपको महामंतर जब करने के लिए क्या सकते हैं आज लाश्ट कथा है और लाश्ट कथा के दिन पाँच मिनिट का अनुमोधन होता है यह अनुमोधन मैं चाहूंगा आप मैंसे कोई भगता के इस कथा के विशे में अनुमोधन करें आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद आप सब यहां पे आए इतने प्रेम से इतने सांती से इस कथा का श्रवन किये इस विशेस धन्यवाद हमारे नामत इस कॉन सेंटर से आए हुए माहताजी और प्रभुजी लोगों का जो निते दिन आयां पे आए कथा किये, किर्टन किये नृत्य किये इन सभी माताजी और प्रुवोजीकों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद अंबर करता हूँ और माताजी जिनको हम लोग नानी बोलते नानी मैं जब से यहाँ पे आया हूँ बहुत ही प्रेम से सभी प्रकार का मेरा ध्यान रख रहे थे बहुत ही सुन्दर तरीके से मेरा ध्यान रखते थे तो नानी जी का बहुत बहुत धन्यवाद नाना जी अक्सर गारजन की तरह बहुत सुन्दर तरीके से हर एक चीज़ मैं मुझे साहिता करते थे ये करना है हो करना है, बहुत प्रेम मिला मुझे इस घर से, साथ दिन में यहां रहा, मुझे पता भी नहीं चला कि साथ दिन बीत गया और आज मैं जाने वाला हूँ, तो मुझे खराब लग रहा है कि मैं आज जा रहा हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबों का जिन्हो ने किया इस पिसली श्याम प्रुभू जो अपने छोटे भाई के तरह मुझे रखते हैं बहुत सेवा करते हैं हमेशा बहुत ध्यान से रखते हैं ललीता माताजी अपने पूत्र के समाना मुकुमानती हैं बहुत ही चेदरे से मुझे रखते हैं प्रशाद के लिए शेवा आ जिन्होंने इस कथा को और्गनाइज किया मुझे फॉन किया कि प्रभू जी आम लोगे कथा और इस करना चाह रहे हैं आप आईए और इस कथा को किजिए मैं थोड़ा वेस्ट था लेकिन फिर भी किजिन प्रभू ने निवेदन किया और इतने अच्छे तरीके से निवेदन किया कि मुझे यहां पे आके कथा करना है बहुत बहुत धन्यवाद इन सभी प्रभू का बड़े मामा जी बड़े मामी और भी जो घर के शदश्य है सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने इतने अच्छे तरीके से मेरा ध्यान रखा सेवा की इन सबका विश्यष धन्यवाद और भक्तों मैं कोई सादू नहीं हूँ, मैं कोई संत नहीं हूँ, ना रिशी मुनी, ना ये बहुत ग्यान है मुझे बस अपने गुरुशे, अपने दिक्षा गुरु, अपने सिक्षा गुरुशे हमारे सस्ता के आचारी हमारे परम गुरू स्रिड़ प्रवपाद से और इस भागवत जी से जो भी सीखा जो भी पढ़ा आपके बीच रखने का प्रयास किया अधी कई कोई गलती हुई हो तो मैं छमा करेंगे मैं कभी कभी कुछ बोल देता था डाड देता था मादाओं को कि बैठ जाए हाला मत किजे आवाज मत किजे तो जिन्हें यदि बुरा लगा हो तो दोनों हाद जोड़कर मैं उनसे छमा मांगता हूँ मैं कोई सादू नहीं वक्त हूँ ना ही मैं कोई रिशी मुनी हूँ या मुझे बहुत ग्यान है एक शादक हूँ साधने का प्रयास कर रहा हूँ अपने आपको भगवान की भक्ती में लगने का प्रयास कर रहा हूँ आप सबों से यही आशिरवाद मांगता हूँ कि आप मेरे लिए भगवान श्री कृष्ण से प्रार्तना किजिए कि अपने चर्णों में थोड़ा सास रहे हमें प्रूद किशन प्रभू दो मिनिट के लिए अनुमोधन करेंगे फिराज की कथा को यहां विराम देंगे तिर महारती और प्रशाद लेगा रही आप जाएए मामी जी भी नानी भी करेगी क्या बोलू मैं मैं कोई भक्त नहीं मैं तो इस लायक भी नहीं क्यावरों के सामने कुछ बोलता हूँ स्रेक्रीक्ष्णनाम स्रीराम का जाप करते ओए अन्ता करनमन को कोवित्र करने की कोछिज करता हूँ बैठ जी वह तो थोड़ दिर बैठ जी है जबसे इनकी क्रिपा होई है जबसे हरी क्रिश्न महामंतर का जाप करता हूँ अपने आप में बहुत परिवर्तन महसुष कर रहा है। यह ऐसे महापुरूस है जो तमाश को पवित्र करने का। और जैसे कि सब कोई कैसे हैं कि भक्ति करने की कोई उम्र होती है। जब हम उप्रिद्ध हो जाएंगे तब भक्ति करेंगे तो एक बात बताना चाहूंगा कि भक्ति भी अभ्धास से होती है। ऐसा नहीं है कि हम जीवन भर काव रोध लोगों में भते रहे। यह सोचे कि जब हमारा उम्र हो जाए जब हमारे हाथ पाउं उम्र करना बंद कर दे तब भक्ति करेंगे। रहे कुछना तो जैसा कि प्रभुज ने बताया था कि भगवान को भी खिलाब अधूद पसंद लाएंगा। अभवान को अर्क्तित करें तो भी फूसर नहीं होंगे जो हम सब यूँद से भिए प्राथना करेंगे कि आप भगवान की बहत्ति में लगे को कियाने का मतलब यह नहीं है कि आप सब काम हछोड़किए केवल भगवान की बहत्ति करें बस आप इतना ही ध्यान रख़ए कि आपके घर में परिबार में जितने भी सदस्य है उसमें एक और जोड़ ले जो कि हमारे स्रीक्रिष्न है वो ही भक्ति के लिए काफी है अगर हम स्रीक्रिष्न को अपने परिबार का सदस्य मानेंगे कहते हैं कि कोई इंसान जब किसी इंसान से मिलता है तो उसका दो ही कारण होता है या तो कोई अभाव से मिलता है या तो कोई प्रभाव से मिलता है लेकिन हमारे स्रीक्रिष्न सिर्फ भाव से मिलते हैं इनको ना ही किसी चीज़ का अभाव है ना ही किसी को प्रभाव से मिलते इनके लिए कुछ नहीं को कोई में कमसे कम एक घंटा नाम जम्ट करें अपको हमारे घर में जो भोजन बनते हैं अब भोजन नाबने च्वभी बनते हैं 700 रुक सारे करिवार में जीवन में जो विकार पैठे हुए है वो दीरे दीरे खतम हो जाएंगे और हम स्रीक्रिस्न की चरणभक्ति प्राप्त करेंगे जैसे कि कोई पूछते हैं कि आप क्या करना चाहते हो क्या लक्ष है तो कोई कहते हैं इंजिनियर कोई कहते हैं डॉक्तर ये गलत नहीं है पर उसे पूरी बाति में अगर पुशा जाए कि आपका मानभ जीवन का क्या लक्ष है तो भी क्या उसका जवाब यही रहेगा कि हमारा मानभ जीवन का लक्ष है जाहिर और डॉक्टर बहुत मुश्किल से हमें ये मानभ जीवन प्राप्त हुगा है इसे व्यर्थ के चीजों म में बुराई नहीं है आप अपने परिवार के साथ रहे इसमें कोई बुराई नहीं है पर काम का ही चिंतन परिवार का ही चिंतन परिवार का मोह का चिंतन ये जो हमारे जीवन में जो विकार बैठने लगते हैं इससे मूट हो और काम करे परिवार के साथ भी रहे लेकिन च अफल हो जाएगा भगवद चिंतन जरूर होना चाहिए सब के जीवन में क्रिष्ण एक मात्र हमारे मनुत्य जीवन का लग्ष्छ होना चाहिए रीवो क्रिष्ण टापती के लिए साधू या सन्यासी बनना जरूरी नहीं है अब अपने जीवन में काम करते रहे नौकरी करे बाष्ण करे तब कुछ करे परिवार के साथ आनंद में रहे पर स्रेक्रिष्न की भक्ति भर विकरति है यह करे क्वल सादू को गड़े लगाते है ता नहीं है जो इन का नाम हाव से पुकारता है इनको अपना परिवार का सद्सक्रमान..? हैंने तो आप सबूंका बहुत भुष्द धन्यवाद आप सब यहां पे आए अधि किसी का कोई प्रश्ण हो तो मुझे पूछ सकते पांच मिनिट का समय है कोई प्रश्ण पूछ लीजिए कदी कुछ प्रश्ण पूछना हो तो कोई आसंका हो कोई शंशय हो जब के विशय में कथा के विशय में से कोई डाउट हो अब किलिए पूछ लीजिए कोई प्रश्ण पूछना जाते है इस्ट का जब कर सकते हैं इस्ट मैं आज साथ दिन से इस्ट के विसे में ही समझा रहा था इस्ट मितलब जिसे जिनका मंत्र जबते हैं आप कीजिए लेकिन उसके साथ-साथ इसको जोड़ देना है आपको आप जो कर रहे हैं उसे करते रहे हैं लेकिन उसके साथ साथ इसको जोड़ देना है और एक चीज और हमें देखना है ध्यान रखना चाहिए कि उस सर्वपरी हैं जो सर्विष्ट है जो सर्वेश्वर हैं ओ है भगवान स्री कृष्ण तो सबके इस्ट एक ही है ओ है श्री कृ पूछ रही थी कि वो माला से अपने इस्ट का जाप कर सकती है उनकी इच्छा जाप करना चाहे तो कर सकती है और कोई प्रश्णा और छमा करें हमारे बीच परमवैश्णव श्रुश्री दिनेस जी भी विराजमान थे जिनका मैं अनुमोधन करना भूल गया मैं उसके लिए प्राफ्टी हूँ बहुत सुंदर भक्ते हैं बगवान की बहुत सुंदर भक्ती करते हैं प्रोजी दुशेश कर मेरी सारी कथाओं में आते हैं जांभी मैं जाता हूँ या पिर हमारे सेंटर पे जहां होती है हर जगा जाते हैं बहुत सुंदर भक्ते प्रोजी मैं चमा ग सब लोग अपने अपने स्थान पर खड़े हो जाएंगे और आर्थी करेंगे और अधिया आपका प्रेस्ट नो हो आप यहां मुझे नहीं पूछना चाह सकते हैं चाह रहे हैं मैं अभी यहां से फिरी होंगा फाइब टू टैन मिनेट्स में रूम में हो आप आके मुझे प्रेश्टनली पूछ सकते हैं शिमर्भागवद मापुराण के आरतियती पावन पुराण के आरतियती अन पुराण के आरतियती पावन पुराण के आरतियती पावन पुराण के दार्मा बाक्ते वे ज्यान खान के माहापुराण बागवत निर्मल माहापुराण बागवत निर्मल माहापुराण बागवत निर्मल शुक मुक विगलेत निगम कल्प फल मुख मुक विगलेत निगम कल्प फल परमान अंद सुदारश मयवल लेला रतिरश रश निदान के लेला आरतियती पावन पुराण के खली मलमत नित्री ताप निवारिने चान्मम्री इत्युमय बाववय हारिने सेवत सतत सकल शुक कारिने सुमा हो सदी हरिचरित गान के सुमा आरतियती पावन पुराण के परमान समुने मन विलाश निदे रश करिदय रश राश विलाश निदे पुक्ति मुक्ति रति प्रेम सुधाश निदे कथा के चनप्य सुधान के आरतियती पावन पुराण के विशय पिलाश विमोह विनाश निदे विमल विराग विवेक विनाश नि वागवत तात्वराश यप्रकाश नि परमजोति परमात्म ज्यान के आरतियती पावन पुराण के आरतियती पावन पुराण के हरे कुष्णा, हरे कुष्णा , कुष्णा, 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 Harry, Rama... राम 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 हरे किष्णा खिटां हडे कुछ survey भुष्णा सबस्क्राम ऐए होड़े किष्णा हुआ organic टिंद शावे करें एभा पे बाविद ताल मिभी कुष्णा सेब्सक्राइट हरे कुष्णा हरे कुष्णा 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 हरे हरे राम हरे राम राम हरे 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 कुष्णा हरे कुष्णा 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 हरे हरे राम हरे राम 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 हरे ओरे कशना रह चैँ या रा राम राम संक था कि अरो पुछ अरे गुष्णा रहे कशना पुष्णा कशणा आरे ओरे और राम अरे राम रामारण नहीं ञायरे जया रादा मादव रादा मादव रादे जया खुष्ण बलराम जया गोरा निताए जया गोरा निताए जया जया ब्रभुपाद जया जया ब्रभुपाद ब्रभुपाद जया जया ब्रभुपाद जया ब्रभुपाद जया ब्रभुपाद निताए गोरा हरी बोल हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल योग धर्म राज वहरिनाम शंकिर्तन की गरंद्रा श्रीमत भागवत महापुरान की सुष्रादा माधों की सुष्र कृष्ण बलराम की सुष्री लसिंदे भगवान की स्री लग उपादे के लिताई गो प्रिवानन दे अरे कृष्ण